Hello doston, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल fizixium पर और मैं RAJ ARYAN आज आपके लिए लेकर के आया हूँ cbse 2022 का जो दिसंबर में एग्ज़ाम होने वाला है और 3 दिसंबर 2021 से, इसके जो अरिहंत ने सैम्पल पेपर पब्लिश करे हैं उसका मैं कंप्लीट सॉल्यूशन लेकर के आया हूँ। और ये बेसिकली जितने चैप्टर है मैं सबके सॉल्यूशन आपको यहाँ प्रोवाइड करूँगा। दो पार्ट में रहेगा वीडियो। पहले में रहेगा एक mind map, जो इस जिस चैप्टर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे उसका एक पहले फॉर्मूला प्लस छोटे छोटे पॉइंट्स को हम लोग इसमें देख लेंगे। एक घंटे में हम कोशिश करेंगे कि पूरे के पूरे चैप्टर का एक mind map आपको दे दिया जाए। सेकंड पार्ट में रहेगा जो क्वेश्चन आए हुए हैं या बुक में जो है उसके कंप्लीट सॉल्यूशन रहेंगे। उम्मीद करते हैं आप इसको एंजॉय करेंगे। एक उम्मीद आपसे और भी रहेगी कि आप जो भी चल रहा है स्क्रीन पर आप इसको नोट डाउन करेंगे, कॉपी मेरे साथ में लिखिए और इससे आपको हेल्प मिलेगा आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के प्रिपरेशन में। अगर आपको कंप्लीट थ्योरी चाहिए तो आप इसी चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के चेक कर सकते हैं, वहाँ पर आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और कैपेसिटर का तो कंप्लीट वीडियो मिल ही जाएगा। और उम्मीद करेंगे ये बात भी कि आपने डिफरेंट डिफरेंट कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में कंप्लीट सिलेबस कर भी लिया होगा, नहीं भी किए होंगे तो आपको ये वीडियो कम से कम हेल्प तो करेगा ही अभी, है ना। और ये इसलिए भी हेल्पफुल होगा कि आपको बेसिक चीज़ें पता हो जाएंगी कि चैप्टर में क्या-क्या चल रहा है, नहीं चल रहा है, और जेईई मेन वगैरह में भी आपको हेल्प होगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं यहाँ से आज का जो पहला वीडियो है ये mind map वीडियो है ELECTRIC FIELD, यानी कि एनसीईआरटी में चैप्टर जो 1 है ELECTRIC FIELD वाला, उसके ऊपर ये हमारा पहला वीडियो है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, है ना। पेन और कॉपी उठा लीजिए और थोड़ा क्विक रिवीजन टाइप का ये पूरा सेशन होने वाला है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। कुछ सजेशन हो ना वीडियो के लिए कि मतलब ये ठीक जा रहा है कि नहीं जा रहा, तो ठीक है, अदरवाइज आप सजेस्ट कर सकते हैं कि मुझे और क्या इम्प्रूवमेंट चाहिए, है ना। बैकग्राउंड को के लेकर कोई कमेंट नहीं करना है, ठीक है। और इस सीरीज में जो भी सीरीज बनने वाले हैं इसमें सिर्फ और सिर्फ अरिहंत के ही क्वेश्चन हैं मेरे पास। अभी मैंने देखे हैं वो क्या बोलते हैं एग्जाम आइडिया वाला और ओसवाल वाला, उसे क्वेश्चन में हम, मुझे कुछ ज़्यादा खास दम नहीं लगा, इसलिए मैंने अरिहंत के ही क्वेश्चन को चूज़ करा है, ठीक है। आपको अगर लग उसके कोई भी क्वेश्चन में डिफिकल्टीज आती है तो आप जो स्क्रीन पर जो ईमेल एड्रेस है आप इस पर उस क्वेश्चन को पिन कर सकते हैं, कमेंट भी हमें कर सकते हैं क्वेश्चन नंबर के साथ में, हम आपको सोल्यूशन अगले वीडियो में प्रोवाइड कर देंगे। ओके, वैसे fizixium at the rate of Gmail dot com ये हमारा जीमेल एड्रेस है। चलो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से हम लोग देख पा रहे हैं कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स जिसको हम लोग बोलते हैं, हम इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर बहुत सारे पॉइंट्स हैं। पहला है हमारे पास चार्ज, कि चार्ज क्या होता है। तो चार्ज एकदम सिंपल सा चीज़ याद रखना है कि ये बेसिक प्रॉपर्टी है ना, basic property of any matter, है ना, ये किसी मैटर का एक बेसिक प्रॉपर्टी है, ठीक है, which causes electric and magnetic phenomena, ठीक है। तो कहने का मतलब यहाँ पर क्या है कि अगर कोई चार्ज है किसी मैटर के पास तो वो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फिनोमेना के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। यानी कि अगर हम लोग बोलते हैं कि कहीं पर ELECTRIC FIELD जनरेट हो गया है, या फिर हम कहते हैं कि तार में करंट जनरेट हो रहा है, करंट चल रहा है, करंट का मतलब हो गया कि चार्ज का फ्लो, चार्ज भाग रहा है उस वायर में, तो इसी को बोलते हैं करंट, है ना। और अगर वही चार्ज अगर मूव करेगा तो करंट तो होगा ही, साथ ही साथ चार्ज के मूव करने के कारण वहाँ पर एक अलग सा फिनोमेना जनरेट होता है, उसको बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड। इस पूरे कंट्राडिक्शन पे एक और मामला आएगा जब हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पढ़ेंगे, वहाँ पर मैक्सवेल की थ्योरी आएगी, तो वहाँ पर हम लोग देखेंगे कि वेरिएबल यानी time varying electric field generate करता है मैग्नेटिक फील्ड को, है ना। और time varying magnetic field also generates time varying electric field. वहाँ पर भी हम लोग पहुँचेंगे धीरे धीरे करके, एक जर्नी में भी हम लोग देखेंगे यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हो रही है। मैं थोड़ा तेज़ बोल रहा हूँ, मैं कोशिश करूँगा कि एक ही घंटा में मुझे सारा चीज़ पढ़ा देनी है, तो आप थोड़ा नोट डाउन करेंगे इसको अच्छे से, ठीक है। तो चार्ज क्या है? Basic property of any matter which causes electric and magnetic phenomena. Is that okay? आपको समझ में आ गया होगा कि ELECTRIC FIELD जनरेट करता है चार्ज, साथ में मैग्नेटिक फील्ड भी जनरेट करता है चार्ज ही। तो मैटर के अंदर में ऐसा कौन सा प्रॉपर्टी जो ये दोनों चीज जनरेट करता है, तो वो है हमारा चार्ज। Is that okay? इसके यूनिट होते हैं, हम लोग जानते हैं कि इसका यूनिट क्या है, कूलम्ब है। क्या ये यूनिट इसका कूलम्ब है, ठीक है। और आ, इसका जो मतलब अगर हम बोले डायमेंशन क्या होता है, तो डायमेंशन जो होता है इसका एम्पियर है ना सेकेंड। अब ये कहाँ से है, आपको ये बात पढ़े होंगे आपके करंट जो होता है, है ना, वो होता है चार्ज फ्लो, है ना, चार्ज का जो फ्लो हो रहा है बाय रेट, है ना, चार्ज के फ्लो का रेट यानी कि क्यू बाय टी होता है करंट। तो क्यू इक्वल टू क्या हो गया, आई इंटू टी। और आप जानते होंगे कि जो करंट है ये बेसिकली करंट क्या है, ये फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी है, है ना, ये फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी है। और टी जो है ये हमारा टाइम है, ये भी अगर फंडामेंटल क्वांटिटी है। तो अगर आप देखें कि इसका यूनिट क्या होता है, एम्पियर, और इसका यूनिट होता है सेकंड। तो हमने यहीं पर यूज़ किया एम्पियर इंटू सेकंड, तो ए इंटू टी हो जाएगा इसका डायमेंशन। Is that okay? और अगर कभी-कभी बुक वगैरह में आप ऑप्शन में आपको अगर देखने के लिए मिलेगा तो आपको ऐसे दिखेगा, एम पे जीरो यानी कि मास नहीं है, यानी कि मास का डायमेंशन नहीं है, सॉरी, एल पे पावर जीरो, टी पे पावर वन, है ना, ए पे पावर वन, कुछ इस तरह से आपको देखने के लिए डायमेंशन इसका मिल जाएगा। Is that okay? तो ये हो गया चार्ज के बारे में छोटी-छोटी और प्यारी प्यारी बातें कि चार्ज है क्या। अब इसके बारे में बहुत सारे प्रॉपर्टीज़ हैं कि चार्ज का प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या होते हैं। तो चार्ज का प्रॉपर्टीज़ सबसे पहले अगर हम बोले कि प्लस चार्ज अगर रहता है किसी के मैटर के पास तो वो जनरेट करते हैं ना, पॉजिटिव लिख देते हैं, पॉजिटिव चार्ज जनरेट्स ELECTRIC FIELD, ठीक है, या फिर चार्ज जनरेट से ELECTRIC FIELD. लेकिन अगर हम इसको अच्छे से समझने का कोशिश करें, दिमाग में इस तरह से बैठाना है कि पॉजिटिव चार्ज जनरेट करता है ELECTRIC FIELD लाइंस, है ना, तो यहाँ पर ELECTRIC FIELD लाइंस या फिर इसी को बोलते हैं ELECTRIC FIELD FORCE लाइन जो बोलते हैं हम लोग, है ना, जो भी बोलना है इसको जैसे लोग यूज़ करते हैं इसको ऐसा समझना कि प्लस से निकलता है ELECTRIC FIELD। अगर बोलते हैं कि कैसे फोर्स, कैसे फील्ड ये चार्ज कैसे ELECTRIC FIELD जनरेट करता है, या फिर चार्ज कैसे किसी दूसरे चार्ज के ऊपर फोर्स कैसे लगाता है, तो ये क्या करता है कि अपने चारों तरफ एक ELECTRIC FIELD जनरेट करता है, है ना, और उसी फील्ड में अगर कोई दूसरा चार्ज आ जाता है तो उस पर फोर्स लगा देता है, जो कि कूलम्ब लॉ है, हम लोग आगे समझेंगे यहाँ पर। तो ऐसा समझना कि प्लस ने ELECTRIC FIELD जनरेट किया और ये जनरेटेड ELECTRIC FIELD कहाँ जाएगा, तो माइनस के पास जाएगा, एकदम ऐसे समझना है, ठीक है। तो प्लस ने क्या किया, ELECTRIC FIELD अपने चारों तरफ ऐसे ऐसे जनरेट कर दिया, ओके, और ये निगेटिव चार्ज में आकर के टर्मिनेट कर जाएगा, ठीक है, ऐसे समझना है। तो ELECTRIC FIELD लाइंस भी हम लोग धीरे धीरे करके काउंटर करते जाएंगे। यहाँ से लिख लेना and it terminates into negative charge, बस एकदम छोटा सा बात, ठीक है। तो पॉजिटिव चार्ज के बारे में इतना बात हो गया यहाँ से। अगर हम लोग अब आगे बढ़े यहाँ से कि चार्ज के बारे में और अच्छी अच्छी बातें क्या है, तो क्वांटाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड होता है, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज। चार्ज जो होता है वो क्वांटाइज्ड होता है। अगर हम क्वांटाइज्ड का मीनिंग क्या हो गया, तो सबसे पहले ये डिस्कवर किसने, किसने करा, तो उसका नाम था मिलिकन। किसने डिस्कवर किया था? मिलिकन ने डिस्कवर किया था, ठीक है। कैसे किया था, तो बाय ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट करके, ठीक है, ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट करके। ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट क्या, क्या था, तो उसको भी थोड़ा सा अगर हम इसको समझाने की कोशिश करें, ज़्यादा हम इस पर डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि ये ऑलरेडी मग अप वीडियो है, या फिर कह सकते हैं क्या कि mind map वीडियो है, इसलिए थोड़ा सा बात समझना कि इस तरह से इसने एक कंटेनर ले लिया, बीच में एक प्लेट लगा दिया इस तरह से करके, और इसमें छोटे छोटे छेद कर डाले इसमें, है ना, ऐसे, और यहाँ से एक तेल छिड़कने, यहाँ पर तेल रख दिया गया, तेल को छिड़कने वाला फव्वारा में ऐसे करके एक सिस्टम बना देते, इस छेद से होकर के ऑयल गिरने लगा, ठीक है। और यहाँ पर इसने पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट कर दिया इसको, है ना, यहाँ से यहाँ तक इसमें प्लस माइनस करके, इसने प्लस माइनस करके पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट कर दिया। जैसे क्या होगा कि यहाँ पर ELECTRIC FIELD जनरेट हो गया। अब सोचिए कि यहाँ पर नीचे की तरफ मूव कर रहा होगा चार्ज एम जी से, ऊपर इसी ELECTRIC FIELD में एक फोर्स लग गया, क्योंकि ELECTRIC FIELD में अगर कोई चार्ज है तो उसे फोर्स लगेगा, ठीक है। तो उस फोर्स को हम कह दिए इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, और इससे हमने देखा कि ऑयल ड्रॉप बैलेंस हो गया, है ना। तो बहुत सारे इसने एक्सपेरिमेंट कर डाले जिससे कि इसने ऑयल ड्रॉप में इसने क्या बोलते हैं उसको, नीचे मूव भी कर रहा था कांस्टेंट वेलोसिटी से, ड्रैग फोर्स वगैरह आएगा, ठीक है। तो वो सब चीज़ें भी हैं, है ना, हम इस पर ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, बस इतना ही बोलना चाहेंगे कि मिलिकन ने इतने सारे एक्सपेरिमेंट करके, बहुत सारे डेटा कलेक्ट करके इसने ये बात कर, चेक किया कि सारे ही मैटर पे जो चार्ज हो सकता है वो नेट चार्ज जब भी होगा किसी भी मैटर के ऊपर, वो होगा इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ ई। एन क्या है हमारा इंटीजर, ठीक है, एन क्या है इंटीजर, यानी कि charge on any body must be integral multiple of E। और ई क्या होता है? ई एक नंबर है, बस ऐसे समझना, ई एक नंबर है जिसका वैल्यू होता है माइनस में 19, ठीक है, ऐसे, इज दैट ओके। ई क्या है? नंबर है, चार्ज नहीं, इसको समझना है ऐसे ऐसे। ई एक नंबर है जो कि ये, जैसे ई, जैसे पाई एक नंबर है वो three point one four one five nine two six five type का, या फिर वहाँ पर भी हम लोग देखे थे E as the Euler number, वो two point seven one eight two eight one eight होता है। जस्ट लाइक दैट ई यहाँ पर जो चार्ज के लिए यहाँ पर यूज़ करते हैं ये हमारा होता है one point six into minus में नाइनटीन। और कुलम अगर यहाँ पर चार्ज के लिए बात हो रही थी ये इतना कुलम में आ जाएगा, कहीं और भी चीज़ें आएंगी यहाँ पर, है ना। तो इतना कुलम के तरह हम इसको अभी यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो चार्ज कितना हो गया, है ना, तो चार्ज होगा इतना मल्टीपल। तो ये उसने देखा कि सबसे जो छोटा इंटीजर आ रहा है यही है, नहीं उसने बोला कि जब भी किसी मैटर पे चार्ज होगा तो वो हर समय इसी के ही मल्टीपल में होने वाला है, यानी कि एक गुना, दो गुना, तीन गुना ई आएगा, है ना। यानी सोच, अच्छा एक यहाँ से अगर हम छोटा सा बात करें कि चार्ज किसी मैटर सबसे कम क्या हो सकता है, इतना ही होगा, तो इसी के तो मल्टीपल में आने वाले हैं। और वो समझे, तो क्यू जब मिनिमम होगा वो क्या आएगा, ई। और वो समझे, तो क्यू मिनिमम कितना आएगा, वन पॉइंट सिक्स माइनस में नाइनटीन कूलम्ब। अब ये किस पे होता है, तो सोचो कि अगर एक एटम है, एक एटम है हमारे पास, इस एटम में इलेक्ट्रॉन है, है ना, तो आउटर मोस्ट या फिर कह सकते हैं ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, है ना। इस इलेक्ट्रॉन को अगर हम निकाल दें या फिर इसी सिस्टम में एक इलेक्ट्रॉन में से डाल दें, अगर हम इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकाल देंगे, सोचना क्या क्या होगा। अगर हम इस एक एटम में इलेक्ट्रॉन निकाल देते हैं, उसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकाल लेते हैं, तो नेट चार्ज किसी भी एटम का जीरो होता है। मतलब समझ में नहीं आया, फिर समझते हैं। कोई भी एटम है उसमें जितने पॉजिटिव चार्ज होंगे उतना ही निगेटिव चार्ज होता है। कहाँ पॉजिटिव चार्ज होता है? न्यूक्लियस में होता है। न्यूक्लियस में सारे प्रोटॉन होते हैं तो सारे सारे पॉजिटिव चार्ज बनाते हैं, और जो एटॉमिक नंबर होता है उसी को प्रोटॉन के नंबर बोलते हैं। और जितने सारे इलेक्ट्रॉन होते हैं उतना ही होता है जितना प्रोटॉन होता है, वो सारे ऑर्बिट में घूम रहे होते हैं। तो जो सबसे बाहर वाला इलेक्ट्रॉन है, जो सबसे बाहर वाला इलेक्ट्रॉन है, हमने उसको किसी तरह से निकाल दिया। सोचो वहां पर क्या होगा कि मान लो कि अगर किसी एटम में दस प्रोटॉन थे, दस इलेक्ट्रॉन था, उसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकल गया, तब उसके बाद मात्र रहा नाइन इलेक्ट्रॉन। अब नौ इलेक्ट्रॉन नौ ही प्रोटॉन को ना बैलेंस कर पाएगा, एक प्रोटॉन बच गया तो जो डोमिनेट करेगा, तो वो जो पॉजिटिव चार्ज उस पूरे एटम पे आ जाएगा। बात समझ में आया? और वो पॉजिटिव चार्ज कितना होगा, one point six into ten raise minus में नाइनटीन कूलम्ब। और अगर हम वहीं पर कहेंगे उसमें अगर हमने एक निगेटिव चार्ज उसमें इंसर्ट कर दिया, इज दैट ओके? अगर हमने उसमें एक निगेटिव चार्ज यानी कि इलेक्ट्रॉन को उसमें इंसर्ट कर दिया तो वहाँ पर इलेक्ट्रॉन डोमिनेट कर जाएगा, इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ जाएगी। इस कारण से हम वहाँ पर कहेंगे कि वहाँ पर एक निगेटिव चार्ज अपीयर हो चुका है। कितना हुआ तो वो भी वन पॉइंट सिक्स माइनस में नाइनटीन कूलम, क्योंकि एक ही इलेक्ट्रॉन आया ना, उससे छोटा क्या ही हो सकता है। अब ऐसे अब समझ में आया कि बात सबसे मिनिमम चार्ज कैसे होगा, तो बस एक इलेक्ट्रॉन किसी से निकाल लो या फिर उसमें डाल दो, इससे छोटा चार्ज पॉसिबल है ही नहीं किसी भी सिस्टम के लिए। ओके, तो चलो यहाँ तक बात समझ में आ जानी चाहिए, ठीक है।
तो अगर हम यहाँ से एक दो बात और समझें कि अगर हम कह देंगे एक मैटर है, इसी मैटर में हमने टेन पे पावर फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन इसमें इंसर्ट कर डाले, एकदम समझना है ऐसे करके, ठीक है। अगर हम इसमें इतना इलेक्ट्रॉन डाल दिए तो बोलेगा इस पर कितना चार्ज आ गया, तो सोचो निगेटिव चार्ज भर दिए ना इस पर, तो निगेटिव में कितना आ जाएगा, एन ई। बात नहीं समझ में आया? एन, एन कहाँ से आया, इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ ई, जो अभी हम लोग पीछे देख रहे थे, एन ई ये वाला, ठीक है। तो ये हो गया। तो एन कितना है भाई, कितना नंबर हमने इलेक्ट्रॉन डाले, तो टेन फिफ्टीन, आई के जगह पे वन पॉइंट सिक्स इंटू माइनस में नाइनटीन कूलम्ब। आप सॉल्व कर लोगे तो इसका आंसर आ जाएगा one point six into ten raise to power I think minus में फोर कूलम्ब आ ही जाना चाहिए, इतना आंसर हो जाएगा। एकदम सिंपल है, वो भी निगेटिव आएगा, क्यों? क्योंकि इसमें हमने निगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन डाले हैं। और अगर कह दिया किसी सिस्टम में से अगर हमने किसी तरह से इलेक्ट्रॉन निकाल लिया, कितना था, ten raise to power twenty electron हमने इजेक्ट आउट कर लिया, इलेक्ट्रॉन इजेक्ट आउट कर लिया इसमें से, तो अब इस पर कितना चार्ज आएगा, तो क्या बोलोगे, एन ई। अब सोच के देखो यहाँ पर से इलेक्ट्रॉन निकाल लिए तो कौन बढ़ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी तो ये न्यूट्रल था, समझ आया। तो यहाँ पर लिखेंगे प्लस में एन कितना, टेन रेस टू ट्वेंटी, ई के जगह पे वन पॉइंट सिक्स इंटू माइनस में नाइनटीन कूलम्ब। तो ये हो गया हमारे पास one point six into ten raise to the power, देखो तो ये ट्वेंटी बेस सेम होता है, पावर ऐड हो जाता है ना, तो माइनस में नाइनटीन, तो ये हो गया one point six into ten, I think sixteen coulomb आ जाना चाहिए आंसर। बात समझ में आया? अब इसी में एक सवाल ये आ सकता है कि भाई एक बात ये हो सकता है कि हमको पता है कि वन पॉइंट सिक्स माइनस में नाइनटीन कूलम्ब एक ई के बराबर होता है, या फिर एक इलेक्ट्रॉन के निकालने या उसके उसको किसी मैटर में डाल देंगे तो उतना उस पर चार्ज आएगा। तो एक कूलम्ब चार्ज के लिए कितना इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ेगा या डालना पड़ेगा, ये भी एक सवाल हो सकता है, है ना। तो अगर हम एक बात सीधे सीधी कहें कि Q equal to N E होता है, तो हम एन ही निकालना चाहते हैं, तो Q बाई E हो गया। चार्ज कितना आपने बोला, एक कूलम्ब, और E का वैल्यू आपको पता है वन पॉइंट सिक्स माइनस में नाइनटीन होता है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के लिए माइनस नाइनटीन ऊपर चला गया, अब बाय वन पॉइंट सिक्स हो गया, तो यहाँ पर हो गया टेन पर नाइनटीन, ये पॉइंट हम हटा देंगे तो यहाँ पर टेन, सॉरी यहाँ पर इक्वल होगा, तो टेन से मल्टीप्लाई कर लेंगे बाय सिक्सटीन हो जाएगा। देखो तो ऊपर में मैं हंड्रेड बाय सिक्सटीन कर सकता हूँ क्या, क्योंकि ऊपर में नाइनटीन जीरो था और एक और जीरो था, तो हो गया ट्वेंटी जीरो, हम दो जीरो इधर निकाले एटीन हो जाएगा ये। और अगर आप इसको डिवाइड करोगे तो सिक्सटीन इंटू सिक्स जा, है ना, तो कितना सिक्सटीन सिक्स जा, अच्छा ठीक है सिक्स पॉइंट टू फाइव, अच्छा ठीक है, तुम लोगों को पता है, ओके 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 कंट्रोल, समझ में आ गया, ओके। इतने इलेक्ट्रॉन अगर हम किसी सिस्टम से निकाल, ये ट्रिलियन और ट्रिलियन इलेक्ट्रॉन पहुंच गया भाई, है ना, इतने इलेक्ट्रॉन निकाल लोगे तो उसमें पॉजिटिव चार्ज, इतना इलेक्ट्रॉन डाल दोगे तो प्लस में वन कूलम्ब हो जाएगा। फिर समझना बात को, अगर हम 6.6 sorry six point two five into ten raise to by eighteen electron उसमें से निकालने, निकाल लिए, तो कमी हो गया ना भाई उसके पास इलेक्ट्रॉन की, तो वहाँ पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। और अगर हम उसी में उतना इलेक्ट्रॉन डाल दिए तो निगेटिव चार्ज है। कितना? एक कूलम का निकाले तो भी एक कूलम पॉजिटिव, डाल दिए तो एक कूलम निगेटिव। आ गया बात समझ में? तो दो कूलम के लिए कितना इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ेगा, तो इंटू टू कर लेंगे। बात समझ में आया कि नहीं आया, है ना? तो अगर आपसे एक सवाल पूछेगा कि find the number of ejected electron, है ना, for net charge on body is equal to ten coulomb, तो आप कैसे निकालो? Q equal to N E, बस एन निकालना है भाई, तो चार्ज बाय ई लिख देंगे। चार्ज कितना होता है, दिख रहा है टेन कूलम, ई के जगह वन पॉइंट सिक्स माइनस में नाइनटीन, है ना। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे, तो टेन इंटू टेन, ये नीचे में चीज़ है निगेटिव में, ऊपर जाएगा तो प्लस में हो गया, अब बाई नीचे में हो गया वन पॉइंट सिक्स, पॉइंट उड़ा देंगे तो ऊपर में टेन आ जाएगा, तो हंड्रेड बाई सिक्सटीन हो गया इंटू टेन रेस बाई नाइनटीन। ओहो, अभी तो इसको सॉल्व किया था सिक्स पॉइंट टू फाइव मिला था, है ना, तो इतना इलेक्ट्रॉन, है ना। तो सीधी बात है, उसको टेन से हमने मल्टीप्लाई कर दिया, इतना आ गया हमारे पास। आई थिंक क्वांटाइजेशन समझ में आ गया। और भी दो तीन चीजें हैं यहाँ से, इसके आगे अगला है मेथड ऑफ चार्जिंग, है ना, method of charging, charge sorry charging, method of charging. Charge कैसे कर सकते हैं किसी भी मैटर को, तो पहला है बाय रबिंग, है ना, तो घस घस करके करेंगे। तो रबिंग से क्या होगा कि अगर हम दो बॉडी को रब कर दिए ऐसे से, है ना, तो इससे क्या होगा, हो सकता है कि इसके कुछ इलेक्ट्रॉन इसमें आ गए, इस मैटर से इसमें चलेगा। तो ये बाय रबिंग एक मेथड है जिससे हम लोग चार्ज करते हैं किसी चीज़ के ऊपर। दूसरा है बाय कंडक्शन, है ना, तो कंडक्शन किसके लिए होगा, कंडक्टर के लिए। साफ है, ये बात दिमाग में बैठा के रखना है कि किसके लिए हो सकता है, कंडक्टर में ही होगा, कंडक्शन मेथड में। इसमें क्या होता है, एक बॉडी है दूसरे बॉडी है, दोनों को हमने कंडक्टिंग वायर से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि चार्ज मूव करेगा हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ, है ना, ऐसे समझना है, है ना। तो बाय कंडक्शन में क्या होगा, charge moved from Hindustan petrol sorry high potential to low potential until getting same voltage, है ना, दोनों का वोल्टेज सेम ना हो जाए, चार्ज सेम नहीं करेगा ये, एकदम मोटा मोटी बात एकदम समझना है ऐसे। चार्ज तभी सेम करेगा जबकि दोनों ही बॉडी का शेप, साइज, मैटर सब चीज सेम हो, ठीक है, सिर्फ इसलिए इसलिए नहीं बोलेगा दो आइडेंटिकल बॉल है, हाँ तब चार्ज सेम हो जाएगा, दो आइडेंटिकल बॉल नहीं है तब वोल्टेज सेम करेंगे। एकदम समझ में आया? दो अगर एक ही जैसा गेंद है तो हम चार्ज सेम कर सकते हैं, लेकिन दिमाग में ये रखना है कि वोल्टेज ही सेम होता है, सब जगह सही है। अगर चार्ज सेम करवाने लगो मामला गड़बड़ हो जाएगा। बात समझ में आया? ये था सेकंड मेथड कंडक्शन से। तीसरा मेथड है हमारा बाय कंडक्शन, है ना, by conduction. By conduction method क्या होता है? अगर बोल दें एक बॉडी है और इसके सामने हमने एक चार्ज को लेकर के आया, है ना, एक चार्ज को लेकर के आया। अब ये न्यूट्रल बॉडी है, हाँ, ये या फिर चार्ज्ड बॉडी है, जैसा ही बॉडी है, क्या फर्क पड़ता है, न्यूट्रल बॉडी है ये मान लेते हैं अभी। तो ये प्लस वाला बोलेगा कि तुम्हारे पास जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन मुझे दे दे ठाकुर, सारे इलेक्ट्रॉन मेरी तरफ लेके आ जाओ, है ना, और सारा पॉजिटिव को हम नज़र से दूर करना चाहते हैं, ऐसा कुछ रहेगा। बस समझ में आया? अच्छा एक बात ऐसे देखोगे, अगर डायपोल उपोल पड़े हो थोड़ा सा, तो यहाँ डायपोल उपोल टाइप का कुछ बन रहा है। देखो सारा ही निगेटिव चार्ज इधर की तरफ आ गया और सारा ही पॉजिटिव चार्ज इधर हो गया, तो ये डायपोल बन गया क्या इधर की तरफ, है ना। तो दो तीन बात ऐसे नोट करते रहना है कि डायपोल बन रहा है यहाँ पर। खैर, तो क्या हुआ कि प्लस चार्ज ने निगेटिव चार्ज को अपनी तरफ खींचना स्टार्ट किया है, तो क्या ये दोनों में एक बॉन्डिंग तैयार हो गया क्या? तो यहाँ पर ये अट्रैक्शन भी शो करेगा। तो अगर पूछेगा कि अट्रैक्शन होना चार्ज का, चार्ज होना होने का कोई गारंटी है? नहीं, क्योंकि देखो इस बॉडी, ये न्यूट्रल बॉडी भी अट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है। तो एकदम दिमाग में बात करना, repulsion is the surety of charge, है ना। तो रिपल इसलिए बोलते हैं कि रिपल्जन होना जरूरी है। रिपल्जन होने के लिए चार्ज होगा, दो चार्ज अगर सिमिलर टाइप का है तब ये रिपेल करेगा। अगर चार्ज्ड बॉडी है अपोजिट नेचर का है तो ये अट्रैक्ट करेगा, न्यूट्रल है तब भी अट्रैक्ट करेगा। फिर सुनो मेरी बात को ध्यान से, अट्रैक्शन कब कब हो रहा है? प्लस माइनस होगा तब भी अट्रैक्ट होगा, माइनस प्लस होगा तब भी अट्रैक्ट होगा, प्लस न्यूट्रल है तब भी अट्रैक्ट होगा, माइनस न्यूट्रल है तब भी अट्रैक्ट होगा। फिर से देखो, नहीं समझ में आया बात। अगर यहाँ प्लस है, यहाँ न्यूट्रल है, जीरो चार्ज है, तो क्या होगा? अट्रैक्शन। माइनस है, न्यूट्रल है, तब भी क्या होगा? अट्रैक्शन। प्लस माइनस है तब भी अट्रैक्शन। अब यहाँ पर अट्रैक्शन क्यों हो रहा है? देख लो, ड्यू टू इंडक्शन, है ना। और किसके लिए होगा? फॉर कंडक्टर ओनली, ये कंडक्टर के लिए होगा, ठीक है। और यहाँ पर प्लस तो लिख लिए, सॉरी, यहाँ माइनस और प्लस कर लेते हैं, तब भी यहाँ पर अट्रैक्शन होने वाला है। लेकिन अगर प्लस और प्लस हो गया या माइनस माइनस हो गया तभी जा करके रिपल्जन होगा, और कोई कंडीशन ही नहीं है। तो देखो चार्ज होने के लिए रिपल्जन होना जरूरी है ना, चार्ज के श्योरिटी होने, कोई बॉडी चार्ज है तो श्योर करेगा हाँ रिपल्जन हो रहा है तभी होगा चीज़। बात बात समझ में आ गया? चलो ठीक है। तो यहाँ तक हम लोग को तीन बातें समझ में आ गई कि कंडक्शन में कैसे होगा। सॉरी, यहाँ पर इंडक्शन लिखना था मुझे, देखो गड़बड़ा दिए हम बात। यहाँ पर इंडक्शन है, क्या ये इंडक्शन, इसको देखते ही ये चार्ज हो गया, है ना, ये वाला सीन चल रहा है इधर, है ना। तो चलो ठीक है, फोर्थ वाला सिस्टम के ऊपर बात करते हैं। तो फोर्थ के ऊपर अगर हम डिस्कस करें यहाँ से, तो फोर्थ नंबर प्रॉपर्टी में क्या है, तो वो ये है कि बाय हीटिंग, है ना, जिसको थर्माइनिक इमिशन कहेंगे, थर्माइनिक इमिशन। हमने हीट दिया एक, है ना, एक मेटल बॉडी को हमने नीचे से आग लगा दी, इलेक्ट्रॉन पट पट भागने लगे, बोले भागो, इलेक्ट्रॉन एनर्जी मिलना चाहिए, भाग जाएगा, है ना। जैसे भागेगा तो पूरा का पूरा प्लेट पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। फिफ्थ है फोटो इलेक्ट्रिक, है ना, इमिशन, है ना, ऐसा कुछ। तो ये बेसिकली बाय हर्ट्ज ने ढूंढा था, हम लोग को पता होना चाहिए ये सब बात। अब तक तो आप लोगों ने फोटो इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ ही लिया होगा। हर्ट्ज ने डिस्कवर करा था, कैसे करा था, तो उसने देखा कि अगर कोई कंडक्टिंग बॉडी है तो कंडक्टिंग बॉडी के ऊपर उसने फोटॉन्स फॉल करवाए। क्या फॉल करवाए? फोटोन फॉल करवाए। देखा गया कि इलेक्ट्रॉन इसमें से बाहर आ गया, इलेक्ट्रॉन खोजा ही नहीं गया था, कैसे पता चला? <laughs> उसने इलेक्ट्रोस्कोप रख बनाया था। क्या बनाया था? इलेक्ट्रोस्कोप। इलेक्ट्रोस्कोप पढ़े हो, थोड़ा थोड़ा पढ़ लेना जा करके, गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप, उसमें क्या था, चलो देख लो ध्यान से यहीं पर, है ना। तो यहाँ पर क्या सीन है, तो सपोज करो एक बेलजार है, ठीक है, जिसको लगता है बहुत तेजी से चल रहा है तो भाई वो ये बस एक mind map वीडियो है, इतना इसी तरह से समझना है इसको, है ना। कंप्लीट पढ़ना है तो प्लेलिस्ट अवेलेबल है, वहाँ पर जाकर के कंप्लीट पढ़ो बैठ करके, लेकिन उतना समय है नहीं, इसलिए फटाफट नोट डाउन करो, इतना बात याद रहना चाहिए। बाकी क्वेश्चंस आगे आने वाले हैं तो उसमें थोड़े डिटेल में हम लोग डिस्कस और अच्छे से करेंगे, है ना। अभी ये बस सीधा छोटा सा बात की थ्योरी में क्या क्या पढ़े हो बस इतना ही, ठीक है। इसने क्या करा, ये एक देखो ये मेटल का बॉडी है, पूरा का पूरा पीस है, और यहाँ पर गोल्ड का एक लीफ बनाया था उसने ऐसे करके। ये पे सपोज करो कि मैं कहूँ कि दो ब्लेड है, ऐसे करके बना दिया। इसमें जैसे ही फोटोन्स, यहाँ क्या डाला, यहाँ पर से फोटोन्स डाल दिए इसने, फोटोन जैसे ही डाला इस पर तो इसमें से इलेक्ट्रॉन्स निकलने लगे। इलेक्ट्रॉन निकलने के चक्कर में क्या हो, ये पूरा का पूरा पॉजिटिवली चार्ज हो गया, ठीक है। तो अगर ये चार्ज हो जाएगा पॉजिटिव तो ये पूरा मेटल का तार है, इसमें से ये चार्ज यहाँ से यहाँ तक कैरी आउट करेगा, ये सारा ही चार्ज फिन पर भी आएगा, ये जो है ना फॉइल है इस पर भी आएगा प्लस, अब प्लस प्लस मिलते क्या अभी बताएँ, रिपेल करेगा, ये तो वही भाग गया ऐसे, है ना, ऐसे हो गया, यूं, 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 यूं हो गया ऐसे, ठीक है। तो ये सीन हो गया यहाँ पर। अगर ऐसा हो गया तो क्या समझ में आएगा, भाई चार्ज हो गया भाई, है ना, लाइट मारा वो ऐसे भाग रहा है, है ना। तो ये था हर्ट्ज का एक्सपेरिमेंट, और उसने उसको आंसर मिला नहीं, जो कि बाद में आइंस्टाइन आकर के इसको एक्सप्लेन करेगा। फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन जो हो रहा है, यानी फोटो इलेक्ट्रिक फिनोमेना जिसको बोलते हैं, इसको 1905 में अल्बर्ट आइंस्टाइन समझा देता है ना। तो ये जो हो रहा है, देखो यहाँ चार्ज ही तो हुआ ना कि लाइट मारे पूरा बॉडी चार्ज हो गया।
समझ में आया? लाइट फॉल करते ही, फोटोन के गिरते ही कोई मेटल बॉडी पॉजिटिवली चार्ज्ड हुआ था। और हर्ट्ज ने कैसे ढूंढा था? ऐसे। बात समझ में आ गया। फिफ्थ वाला भी हमारे पास ऑप्शन है, तो चलो फिफ्थ ऑप्शन के बाद सिक्स्थ पे बात कर सकते हैं। इसको है फील्ड इमिशन, है ना। फील्ड इमिशन क्या है? अगर हम एक बॉडी ले लिए, है ना, इस बॉडी के प्लस और माइनस के बीच में हमने स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रो ELECTRIC FIELD में रख दिया है, स्ट्रॉन्ग ELECTRIC FIELD में रख दिया, कंडक्टर है ये, is placed between strong electric field. तो इससे क्या हो जाएगा, ऐसे इसके सारे ही इलेक्ट्रॉन ऐसे करके इधर आ गए, और ये प्लस वाला क्या करेगा, सारा प्लस को अपनी तरफ खींच लेगा, और ये इतना तगड़ा वाला ELECTRIC FIELD बनाया कि इंडक्शन से मामला आगे बढ़ गया। इंडक्शन वाले में क्या था कि सिर्फ चार्ज को एक तरफ लेके आया था इसने, इसने बोला ऐसा खींचा इसको कि चार्ज दे दे ठाकुर, निगेटिव चार्ज ने उड़ा दिया इसमें से, इधर से पॉजिटिव चार्ज सीधे उड़ा दिया। बात समझ में आया? ऐसा कुछ सिस्टम लगा दिया है। अब सोच के देखो, एक सिस्टम में से अगर प्लस चार्ज से खींच लें पकड़ करके, है ना, या फिर निगेटिव चार्ज खींच लें, तो क्या होगा, जो पीछे देख रहे थे चार्ज हो जाएगा। तो फील्ड इमिशन तब हम लोग देखते हैं। ये कहाँ होता है, तो बादल में होता है। तो बादल में क्या होता है देखते हो, वो जो लाइटनिंग होता है, लाइटनिंग क्यों होता है, है ना, कि जो बादल में इतने चार्ज आ जाते हैं, बादल में इतना चार्ज आता है कि जो हवा में जो मॉलिक्यूल है, जो पोलर मॉलिक्यूल्स है, उसको पकड़ करके उसके चार्ज को खींच लेता है ये, है ना। तो वो बादल जो हवा में चार्ज का फ्लो हो जाता है आराम से, जो कि ज़मीन की तरफ आ जाता है। बहुत स्ट्रांग होता है वो ELECTRIC FIELD, तभी तो वो आग लगा देता है। बात समझ में? कितने मेथड हम लोग समझ में समझ गए, यहाँ तक कोई सवाल नहीं होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, चलो ठीक है। तो चार्ज के बारे में इतनी सारी बातें पढ़ लिए, है ना, तो लगभग लगभग आधे घंटे का वीडियो हो चुका है। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अगला टॉपिक है हमारा कूलम्ब लॉ, कूलम्ब्स लॉ। लगता है दो घंटा जाएगा क्या जी, पता नहीं क्या होने वाला है, ठीक है। दो चीज़ है यहाँ पर कि एक चार्ज है हमारे पास Q1 और दूसरा चार्ज है Q2, और दोनों के बीच का डिस्टेंस मान लेते हैं R है। हाँ, तो कूलम्ब लॉ देख रहे हैं, हाँ थोड़ा सा पता नहीं वॉइस कट हो गया था, ठीक। तो यहाँ से सीन को देखते हैं कि कूलम्ब ने क्या-क्या बताया था। तो कूलम्ब का कहानी ये था कि अगर एक चार्ज है तो अपने चारों तरफ ELECTRIC FIELD जनरेट करता है। समझना बात को, इसने क्या बोला कि एनी चार्ज जनरेट्स इलेक्ट्रिक, है ना, फील्ड इन थ्री डी स्पेस है, थ्री डी स्पेस, ऐसा कुछ, ठीक है। ये पहला पॉइंट था। और any test charge Q naught, ठीक है, experiences an electrostatic, electrostatic force inside the external electric field, external electric field. आगे बात समझे? ऐसा तो सपोज करो कि हमने एक फील्ड बना दिया, ये ऐसे करके ELECTRIC FIELD बना दिया, ठीक है। ELECTRIC FIELD को ई से डिनोट करते हैं, ये वेक्टर क्वांटिटी होता है। और अगर हमने इसमें, इसके बीच में अगर हमने यहाँ पर एक टेस्ट चार्ज क्यू नॉट रख दिया तो सब फोर्स लगेगा। कितना लगेगा force? Q naught into E vector, ये होता है इसमें फोर्स लगने वाला है। बात समझ में कि ये था कूलम्ब लॉ। कूलम्ब ने क्या बोला कि अगर कोई चार्ज है तो अपने चारों तरफ ELECTRIC FIELD बनाएगा और उस ELECTRIC FIELD में अगर एक टेस्ट चार्ज रखता है, टेस्ट चार्ज क्या होता है? ये ऐसा चार्ज होता है जो कि दूसरे ELECTRIC FIELD को इन्फ्लुएंस नहीं करता, इसका खुद का अपना ELECTRIC FIELD नहीं होता है। ऐसा एक हाइपोथेटिकल चार्ज, माना गया चार्ज है, समझ में आया? तो ऐसे एकदम थ्योरेटिकल चार्ज कर सकते हो, प्रैक्टिकल चार्ज ऐसा पॉसिबल नहीं, क्योंकि हर चार्ज अपने चारों तरफ ELECTRIC FIELD बनाएगा ही ना, हाइपोथेटिकल चार्ज है। तो हमने उसको ऐसे ELECTRIC FIELD में रखा तो उसके ऊपर फोर्स लग गया, ठीक है। कितना लगेगा फोर्स? क्यू ई। कितना लगेगा? याद रखना है, क्यू ई लगेगा फोर्स, ठीक है। और इस कारण से अगर हम बोलें कि इस चार्ज का बेसिकली अगर मास भी है तो हम समझ सकते हैं कि फोर्स जो होता है वो एम ए के बराबर होता है, ये बात हमको पता है। तो यहाँ पर से देखो क्यू ई बराबर हो गया एम ए वेक्टर, है ना, क्यू नॉट ई। तो हम कह सकते हैं एक्सेलरेशन कितना होगा उस समय उस चार्ज के ऊपर, तो जाए Q naught into E by M, इसके ऊपर एक्सेलरेशन भी इतना हो जाएगा। अगर हम कहते हैं कि ELECTRIC FIELD हमारा वेरिएबल है तो एक्सेलरेशन वेरिएबल होगा, और अगर ELECTRIC FIELD कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन भी कांस्टेंट होगा। यहाँ से ये दो बात समझ में आया कि नहीं आया? अगर हम कह दें कि electric field is constant then acceleration is constant, ठीक है। और यहाँ से एक बात आएगा, अगर ELECTRIC FIELD जो है ये हमारा कांस्टेंट नहीं है तो लिखने का बात है क्या? अच्छा लिख ही देते हैं, एक्सेलरेशन इज नॉट कांस्टेंट। बात समझ में? ये दोनों चीज होने वाली है। खैर कूलम्ब लॉ आप लोग जो पढ़े हो हम उस पर थोड़ा डिस्कस करते हैं, है ना। तो आप लोगों ने क्या पढ़ा है? तो आप लोगों ने ये पढ़ा है कि अगर एक चार्ज रहे यहाँ पर Q और यहाँ पर हमने रख दिया क्यू नॉट, दोनों के बीच का डिस्टेंस आर है, तो आपने ये जानना है कि जो फोर्स लगता है इस चार्ज ने, समझना बात को, इस चार्ज ने इसके ऊपर फोर्स लगाया। सपोज कर ले दोनों ही पॉजिटिव चार्ज है, है ना, ये भी प्लस है और ये भी प्लस ही है, तो प्लस प्लस रिपेल करेगा। तो अगर हम ये इसको कर दें ए चार्ज है और ये बी चार्ज है, तो हम ऐसे बोलते हैं कि भाई ए ने बी के ऊपर इधर की तरफ फोर्स लगाया, तो force on B due to A, इसका मतलब क्या बोलेंगे, कैसे पढ़ते हैं इसको? Force on charge B due to charge A, ठीक है। और इसी तरह से इस पर कैसे फोर्स लगेगा, तो force on A due to B, है ना, ऐसे पढ़ेंगे इसको, तो कैसे बोलेंगे इसको, force on charge A due to B. अब बोलो ए बी पे लगाएगा तो बी छोड़ देगा ए को, याद है ना थर्ड लॉ, तुम हमको तो हम भी तुमको चौक पे धो देंगे, मिलना आ गया, ये वाला सीन आएगा। तो क्या समझेंगे, तो force on A due to B is equal to negative of force on B due to A, क्योंकि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, दोनों बराबर ही होगा। इसका वैल्यू कितना बताया था इसने, one by four pi epsilon zero epsilon R Q one Q two by R square. इसको अगर हम यहाँ से यूज़ करें कि one by four pi epsilon zero epsilon, यहाँ पर पहला चार्ज का नाम क्या लिए हैं क्यू, दूसरा चार्ज क्यू नॉट, और दोनों एडिशन आर स्क्वायर है। ये हमारा फोर्स वेक्टर हो गया। वेक्टर नहीं है तो मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स है, ठीक है। अगर वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो क्या करेंगे, दोनों तरफ यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये हो गया मैग्नीट्यूड। अगर हम बोलें फोर्स वेक्टर फॉर्म में लिखो, कैसे लिखोगे, one by four pi epsilon zero epsilon R Q Q naught by R square into R cap, एक यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर लेंगे। इसको और बेटर वे में लिख सकते हैं इसे one by four pi epsilon zero epsilon R Q Q naught. एक वेक्टर के पास अगर आप लोग को इतना बात पता हो कि जो आर वेक्टर होता है वो वेक्टर के पास क्या क्या होता है, उसका मैग्नीट्यूड, उसका डायरेक्शन। तो अगर डायरेक्शन चाहिए तो वेक्टर को उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दो, तो बस ये लिख देते हैं। तो यहाँ से आर वेक्टर बाय आर का मैग्नीट्यूड, नीचे हमारा क्यू हो जाएगा क्या, देखो तो अच्छा, तो ये वेक्टर फॉर्म हो गया। तो क्या वेक्टर रिप्रेजेंटेशन बताओ, तो वेक्टर फॉर्म ज़्यादातर ऑप्शन में यही आएगा, वेक्टर फॉर्म में लिखने के लिए पूछेगा। तो आपको इस तरह से चीज़ों को लिख लेना है, इसको पूरे अच्छे से याद कर लेना है वेक्टर फॉर्म को, ठीक है। कोई सवाल नहीं होना चाहिए। अब पूछोगे सर क्या क्या लिख दिए चाइनीज वगैरह, तो सर कहानी आपको पता है क्या है। एप्सिलॉन जीरो ये है हमारा एब्सोल्यूट परमिएबिलिटी, नाम याद रखना है, परमिएबिलिटी बोलते हैं इसको, जिसका वैल्यू होता है eight point eight five into ten ratio minus में twelve coulomb square पर न्यूटन मीटर स्क्वायर। एकदम ऐसे याद कर लेना है इसको, ठीक है। और एप्सिलॉन आर क्या है, इसको बोलते हैं रिलेटिव परमिएबिलिटी, ठीक है, परमिएबिलिटी। और इसका वैल्यू होता है वन, किसमें, हवा में, वैक्यूम में, ठीक है। लेकिन अक्सर इन जनरल वन से बड़ा ही होता है, है ना, अदर मीडियम में, ठीक है। कोई सवाल इस पर हम लोग आगे जाकर के अगले चैप्टर में डिस्कस करेंगे कि ये क्या है, क्या करता है, आगे डिस्कस कर लेंगे यहाँ से।
ठीक है, तो थोड़ा आगे देखते हैं इसका। यहाँ जो one by four pi epsilon zero था, इसका वैल्यू आता है nine into ten raise to power nine newton metre square per coulomb square, ठीक है, पूरा। तो अगर हम ये कह दें कि मेरे पास एक चार्ज है क्यू वन, दूसरा चार्ज है क्यू टू और दोनों के बीच का सेपरेशन आर है, तो हम इसी को के भी बोल लेते हैं। तो इसी को हम ऐसे लिख सकते हैं, फोर्स जो होता है वो के, पहला चार्ज क्यू वन, दूसरा क्यू टू आर स्क्वायर. तो यहाँ से हम दो बात ऑब्जर्व कर सकते हैं कि जो फोर्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है प्रोडक्ट ऑफ चार्ज के और इनवर्सली प्रोपोर्शनल है आर स्क्वायर के। इसको बोलते हैं इनवर्स स्क्वायर लॉ, इसी को बोलते हैं इनवर्स स्क्वायर लॉ। अब ये याद रखना, जो भी दो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस हैं, जैसे कि अगर हम बोलें कि ग्रेविटेशनल फोर्स है वो भी वन बाय आर स्क्वायर चलता है, electrostatic force one by R square, magnetic force one by R square, एकदम ऐसे समझना है हर जगह। ये तो बस आ ही जाएगा, नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है तो ये नॉन कॉन्टैक्ट बिना छुए लगा दे रहा है फोर्स, है ना, तो ऐसा वाला, ठीक है। तो ये चीज़, तो यहाँ से क्या लिखते हैं हम लोग कूलम्ब लॉ को अच्छे से अगर लिखना चाहें तो कूलम्ब्स लॉ जो होता है वो ये होता है कि the electrostatic force between two charges is directly proportional to, to the product of their magnitude of charges, magnitude of charges, दोनों का चार्ज का मैग्नीट्यूड लेंगे, डायरेक्ट वो साइन वगैरह ले लेंगे, प्लस ले लेंगे सर, माइनस ले लेंगे ना, मैग्नीट्यूड लेना है ना, magnitude and inversely proportional to the square of separation between them, separation between them, ये इस तरह से समझ लेना यहाँ से, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कूलम्ब लॉ। जो फिर से बोल देते हैं कि दो चार्ज है, दोनों के बीच में कितना फोर्स रहेगा, तो K Q one Q two by R square, बस इसे याद रखना है ना। फोर्स कितना होता है, K Q one Q two by R square, Q one मतलब पहला चार्ज, दूसरा, दूसरा चार्ज क्यू टू, दोनों में डिस्टेंस आर, बस हो गया। आगे बढ़ते हैं, ओके। तो अगर एकदम जो छोटा छोटा कुछ कुछ सवाल कर लेते हैं, अगर हमारे पास एक टेन कूलम का चार्ज है, यहाँ पर ट्वेंटी कूलम का चार्ज है, ये प्लस है ये माइनस है, बोलेगा दोनों के बीच में डिस्टेंस जो है आ, ऐसे, तो अच्छा ठीक है ले ही लेते हैं, दो मीटर का है। कह रहा है फोर्स बताओ कितना होगा, तो फोर्स कितना हो जाएगा sir, K Q one Q two by R square होता है। तो फोर्स के का वैल्यू अभी बताएँ इतना, क्यू वन का वैल्यू टेन दिया, मैग्नीट्यूड लिखें, प्लस माइनस नहीं लिखेंगे, ट्वेंटी लिखेंगे बाय दो का स्क्वायर, यानी दो गुना दो कर लेंगे। क्या ये कट जाएगा क्या टेन टाइम्स में, और दो से ये हो गया पाँच, तो ये हो गया नाइन फाइव जब फोर्टी फाइव, यानी four fifty into ten nine newton answer. कोई दिक्कत? ये पहला सवाल था, हम एकदम बच्चा वाला सवाल बना रहे हैं, है ना। तो टू माइक्रोकूलम्ब, यहाँ माइनस में फाइव माइक्रोकूलम्ब, और दोनों के बीच का डिस्टेंस दिया है, चलो ठीक है लिख दिए दो सेंटीमीटर, तो दो ही सेंटीमीटर लिख लेते हैं। तो फोर्स क्या हो जाएगा यहाँ से, K Q one Q two by R square. K के जगह पे नाइन नाइन इंटू ये जो माइक्रो है देखो कैसे लिखेंगे, दो माइक्रो मतलब माइनस सिक्स, माइक्रो मतलब माइनस सिक्स। याद रखना है यहाँ से एक डेटा कि जो माइक्रो होता है म्यू का वैल्यू माइनस में सिक्स होता है, सेंटी का माइनस में टू होता है, मिली का दसवां माइनस में थ्री होता है, किलो का दसवां थ्री होता है, एकदम याद रखना है। नैनो का माइनस में नाइन होता है, फर्मी का माइनस में फिफ्टीन होता है। कुछ याद रहे ना रहे इतना तो याद रहना चाहिए, है ना, एकदम नोट कर लो अभी से, है ना। दूसरा चार्ज कितना दिख रहा है, फाइव इंटू टेन रेशो माइनस में सिक्स। अब बाय दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना दिख रहा है, दो सेंटी, देखो अभी लिखा है माइनस टू का स्क्वायर, यानी कि दो बार लिख लेंगे ऐसे करके, है ना, तो ताकि सॉल्यूशन करने में आसानी हो जाए। तो देखो तो कुछ कुछ सॉल्व हो रहा है क्या, देखो तो दो से दो कट गया, है ना, और तो कुछ कटा ही नहीं। देखो तो नाइन फाइव जब फोर्टी फाइव बाई टू कितना हो जाएगा, I think twenty two point five तो आना ही चाहिए। इन टू नाइन हो गया यहाँ से, फिर यहाँ माइनस सिक्स हो जाएगा, माइनस सिक्स हो जाएगा, नीचे का जो माइनस टू ऊपर जाएगा प्लस में टू और ये प्लस टू, सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ से twenty two point five into ten raise to power कितना हो गया थर्टीन, और ये हो गया ट्वेल्व, यानी कि टेन हो गया। तो यहाँ से हो गया two twenty five newton answer. Okay, तो ये बेसिक से सवाल थे। अब थोड़ा एसिडिक सवाल करते हैं, कुछ नहीं, कोई एसिडिक नहीं होने वाला, एकदम बेसिक बेसिक, कोई भारी बात नहीं। वीडियो पड़ा हुआ है यूट्यूब पे, ठीक है, सॉरी चैनल पे, यूट्यूब पर भी यही है, ठीक है। तो देखो ध्यान से, मान लेते हैं मेरे पास एक चार्ज है यहाँ पर क्यू और दूसरा चार्ज है क्यू, और इसके बीच का डिस्टेंस मान लेते हैं डी है, डी है, और यहाँ पर भी एक चार्ज क्यू है, ये है ए, ये है बी, ये है सी चार्ज। हमको निकालना है फोर्स ऑन बी कितना होगा। याद रखना है कि किसी भी चार्ज के ऊपर जो फोर्स है वो हर एक चार्ज इंडिविजुअली लगाता है। पहला चार्ज भी लगाएगा बी पर, यानी कि ए चार्ज बी पर लगाएगा, सी भी बी पर लगाएगा। किधर लगाएगा? Along the line joining them, यानी कि एक ए चार्ज जो है, ए चार्ज जो है वो बी पर अपने ही सीध में लगाएगा, यानी कि बी पर इधर की तरफ फोर्स लगाएगा, क्योंकि अगर हम सेम चार्ज दे रहे हैं तो रिपल्जन वाला सीन बनेगा। तो हम, हम यह चेक करना चाहते हैं कि बी पर कितना फोर्स लग रहा है, बी ने कितना लगाया, हमको इससे कोई मतलब नहीं है। फिर सुन लो मेरी बात को ध्यान से, हम निकालना चाहते हैं कि बी पर कितना चार्ज फोर्स लगा है, तो force on A due to B, तो बी पर उसने धकेला होगा इधर की तरफ, कितना फोर्स आया तो बोलेंगे पहला चार्ज के, दूसरा चार्ज क्यू क्यू है, तो क्यू का स्क्वायर, अब बाई डिस्टेंस हो गया डी का स्क्वायर, है ना, इधर की तरफ। सी भी बोलेगा सर हम भी सेम उतना ही के क्यू का स्क्वायर बाई डी का स्क्वायर। अब सोच के देखो किस चार्ज के पास क्या सीन बनेगा, एक इसको नीचे धकेल रहा है, एक इसको इधर धकेल रहा है, जाएगा किधर, इधर कोना कोनी, है ना, तो ये वाला सीन बनेगा। तो कहानी क्या हो जाएगा, इसको वेक्टोरियली जोड़ देते हैं और इतना तो वेक्टर आता होगा तुम लोगों को, है ना।
कि सर ये चार्ज इधर निकल जाएगा तो नेट फोर्स तो सर इधर ही बनने वाला है, तो इसको तो रिजल्टेंट वाला भी मेथड से लगा सकते हैं, परपेंडिकुलर वाला पाइथागोरस का थ्योरम, बेस दिख रहा है, हाइपोटेनस दिख रहा है। या फिर ऐसे देखो, अगर हम ये कह दें कि फोर्स नेट जो है, क्या हम ऐसे कह सकते हैं कि इतना आई कैप लेकिन निगेटिव में है ना, इसको माइनस में आई कैप लिख देते हैं और इसको माइनस में जे कैप लिख लेते हैं ऐसे, है ना। तो माइनस में के क्यू का स्क्वायर बाय डी का स्क्वायर आई कैप और माइनस में के क्यू का square by D square J cap. देखो दोनों कॉमन आ गया क्या, माइनस में के क्यू का स्क्वायर बाय डी का स्क्वायर, क्या बचा आई कैप प्लस में J cap, that's your answer. Force क्या मैग्नीट्यूड बता दीजिए सर, तो फोर्स का मैग्नीट्यूड जो हो जाएगा, तो ये तो मैग्नीट्यूड है ये लिखा हुआ है, इसको कुछ नहीं करेंगे, के क्यू का स्क्वायर बाय डी का स्क्वायर, और इसका वैल्यू क्या हो जाएगा आई का स्क्वायर और जे का स्क्वायर, याद है अगर वेक्टर होता है एक्स आई कैप प्लस में वाई जे कैप और जेड के कैप होता है, तो ये अगर मान लो आर वेक्टर है तो आर का मैग्नीट्यूड कैसे लिखते हैं, रूट ओवर एक्स का स्क्वायर वाई का स्क्वायर और जेड का स्क्वायर, ऐसे ही कर लेते हैं। तो यहाँ पर आई क्या है, आई का यूनिट क्या हो जाएगा वन, तो यानी वन का स्क्वायर प्लस में वन का square, I think root two हो गया क्या, तो root two times of K Q का square by D square. Negative नहीं लिखेंगे क्योंकि मैग्नीट्यूड लिख रहे हैं तो हमको इससे ज़्यादा लोड लेना है नहीं। आंसर मजा आ गया। पूछो डायरेक्शन, तो देखो वेक्टर पता है, मैग्नीट्यूड पता है, डायरेक्शन निकाल लोगे। तो अगर पूछेगा डायरेक्शन बता दो फोर्स का डायरेक्शन सर, तो फोर्स के वेक्टर में फोर्स के मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दोगे। अब ये बात कहाँ से आया सर, क्योंकि हमको पता है कि एक वेक्टर के पास दो ही चीज़ होता है, एक मैगी होता है और उसका एक मसाला होता है। पूछेगा मसाला कितना है सर, तो वेक्टर को उसके मैगी से डिवाइड कर दीजिए सर, तो वेक्टर पता है, ये भी पता है, दोनों को डिवाइड कर लोगे तुम्हारा डायरेक्शन आ जाएगा, है ना, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। क्या हम निकाल दें? अच्छा चलो ठीक है निकाल ही देते हैं, इतना तो कर ही सकते हैं। वेक्टर हमको पता है के क्यू का स्क्वायर बाय डी का स्क्वायर आई कैप प्लस में J cap by root two times of I think K Q का स्क्वायर बाय डी का स्क्वायर, ये तो घट गया जी, है ना। तो क्या आ गया आई कैप प्लस में जे, ऊपर माइनस भी था ना, तो माइनस में बाय रूट टू, यानी कि minus one by root two I cap plus में J cap, that's direction answer. ठीक है, समझ में आ जाना चाहिए सब बात। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं इसी तरह से एग्जाम्पल, ठीक है। सपोज कर लेते हैं मेरे पास तीन चार्ज दिया हुआ है ऐसे, है ना, एक चार्ज यहाँ पर क्यू, इक्विलेटरल ट्रायंगल पर दिया हुआ है सारा चार्ज, ये ए है, ये बी है, ये सी है, और इन सब के बीच का डिस्टेंस भी हमको डी दिया हुआ है। कह रहेगा इस पे बताओ कि बी पर कितना फोर्स लग रहा होगा, ठीक है, इस बी पर कितना फोर्स लग रहा होगा। तो कैसे डील करेंगे इसको, तो सर ए वाला भी सिखाए, ए वाला बी वाले को रिपेल करेगा इधर की तरफ, कितना से, ये डिस्टेंस डी दिया हुआ है, ठीक है, तो के क्यू का स्क्वायर बाय डी स्क्वायर से इधर की तरफ along the line joining them, है ना, एक चार्ज धकेल देगा, है ना। तो सी वाला भी बी वाले को ऐसे धकेल रहा हो ऐसे, कितना, तो के क्यू का स्क्वायर बाई डी के स्क्वायर से इसे। सर यहाँ तो परपेंडिकुलर नहीं हुआ, नहीं हुआ तो क्या ही बात है। देखो तो ये एंगल तो 60 डिग्री है, तो ये भी 60 डिग्री है, और हम जानते हैं कि रिजल्टेंट जो होता है दो वेक्टर का वो होता है ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में two A B cos theta. पढ़े हैं दो वेक्टर रिजल्टेंट, देखो दो वेक्टर दिख रहा है, रिजल्टेंट निकाल लोगे इसी फॉर्मूला से, ए पता है बी पता है, रूट कर लोगे, है ना। तो यहाँ पर जो फोर्स नेट आने वाला है हम उसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, अच्छा इसको हम एफ लिख लेते हैं, कौन इतना बड़ा टेंशन ले, एफ लिख लेते हैं। क्या हो जाएगा, एफ का स्क्वायर प्लस में एफ का स्क्वायर प्लस में two F F cos theta. तो देखो ध्यान से क्या दिख रहा है हमको, टू एफ का स्क्वायर दिख रहा है ना यहाँ पर, अब प्लस में टू एफ का स्क्वायर कॉस थीटा, सॉल्व कर लेंगे यहाँ से, है ना। तो देखो तो एफ का स्क्वायर और टू तो बाहर आ गया ना, वन प्लस में कॉस थीटा। और एक फॉर्मूला याद रखना है, पढ़े तो हो गई इतना, है ना। हम उम्मीद कर रहे हैं कि तुम लोग थोड़ा, अ, पीछे का चीज़ पर ज़्यादा लोड नहीं दो, इस सबको याद रखने के लिए भी चीज़ें हम बता रहे हैं कि वन प्लस में कॉस थीटा का फॉर्मूला होता है two cos square theta by two, ठीक है, ये याद रखना है। तो हमने यहाँ पर ये यूज़ कर लिया, तो रूट ओवर क्या बचेगा, टू एफ का square into two cos square theta by two. तो टू से टू, अ, बाहर आ जाएगा, हम इसको इधर लिख लेते हैं, तो दो बाहर आ गया, एफ बाहर आ गया और कॉस थीटा बाय टू बाहर आ गया, ये हमारा हो गया एफ नेट, है ना। तो देखो हो गया आंसर खत्म, है ना। तो सॉल्व अगर करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू एफ के जगह लिखेंगे के क्यू का स्क्वायर बाय डी का स्क्वायर, और कॉस कितना था एंगल सिक्सटी का आधा, कॉस थर्टी, कॉस थर्टी का रूट थ्री बाई टू होता है ना, तो वो आ जाएगा, यानी कि रूट थ्री के क्यू का स्क्वायर बाय डी का स्क्वायर, दैट्स आंसर। कोई दिक्कत? इतना हो गया नेट फोर्स। आगे और इलस्ट्रेशन तुम लोग किए ही होगे, हम इस पे आगे बढ़ जाते हैं। आई होप कि कूलम्ब लॉ समझ में आ गया होगा अब तक। तो, तो हम लोगों ने अभी तक चार्ज देखे हैं, आ, प्रॉपर्टीज़ देखे हैं और मेथड ऑफ चार्जिंग देख लिया, इंडक्शन कैसे काम करता है, डिफरेंट डिफरेंट मेथड, आ, सीख लिए, कूलम्ब लॉ भी सीख ही लिए अब तक। तो हाँ, तो हम लोग कूलम्ब लॉ सीख चुके हैं अब तक। तो अब हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ से आगे चीज़ों को कंटिन्यू करते हैं। तो अगला टॉपिक है हमारा इसके आगे, ओह जस्ट सेकेंड, हाँ, ELECTRIC FIELD ई वेक्टर, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये बस स्पेस अराउंड एनी चार्ज, ठीक है, where any test charge experiences electrostatic force, है ना, where any test charge Q naught experiences a electrostatic, है ना, या एन इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। बात समझ में आया? और पता है ये, आ, ELECTRIC FIELD समझ में आ गया ना। तो अगर हम लोग देखें कि कैसे अभी पीछे भी बताए थे, अगर एक यहाँ पर टेस्ट चार्ज रख देते हैं क्यू नॉट, तो इस पर क्यू नॉट इंटू ई एक फोर्स लगता है जिसका वैल्यू होता है फोर्स वेक्टर। आइए ये किधर लगता है, along electric field, along electric field, field के तरफ ही लगता है। ये बात हम लोग पहले से जानते हैं, पीछे भी पढ़े थे, वही बात है यहाँ पर भी। अगर हम पूछे यूनिट क्या हो जाएगा, तो क्या हम कह सकते हैं E equal to force by Q naught. देखो तो ध्यान से, E equal to force by Q naught हो जाएगा, तो फोर्स के लिए न्यूटन और नीचे में हो जाएगा कुलम्ब, है ना, तो ये हो गया न्यूटन पर कुलम्ब, है ना। अगर पूछेगा कि इसका डायमेंशन बता दो, तो न्यूटन के लिए हम लोग पता है M L T minus two होता है डायमेंशन के लिए, कुलम्ब के लिए ए इंटू टी पढ़े थे अभी तुरंत। तो सॉल्व अगर कर लेंगे तो यहाँ से क्या आ जाएगा, एम एल दिख रहा है, टी पर पावर माइनस थ्री दिख रहा है, ए इनवर्स, ऐसा कुछ आ रहा है, ये माइनस है लिखा हुआ है यहाँ पर इतना, ये हो गया डायमेंशन। बहुत आसान हो गया ELECTRIC FIELD का डायमेंशन निकालना। और, अ, अगर हम कह दें यहाँ से कि पहला बात कि electric field due to point charge, है ना, तो क्या होगा, क्योंकि हमको पता है कि अगर हम यहाँ पर एक सिर्फ क्यू चार्ज लेते हैं और यहाँ पर हमको ELECTRIC FIELD निकालना है, तो हम एक काम करते हैं, यहाँ प्लस में वन कूलम चार्ज रख देते हैं। तो बताओ ये डिस्टेंस आर ले लेते हैं, तो फोर्स कितना हो जाएगा, तो sir K Q one by R square, ऐसे भी कर सकते हैं। और जो ये फोर्स है हम इसी को ELECTRIC FIELD कर देते हैं, क्योंकि अगर यहाँ पर एक वन चार्ज रख दिए तो भी हमारा जो ELECTRIC FIELD आएगा वो के क्यू बाय आर स्क्वायर आएगा। नहीं समझ में आया तो ऐसे समझो कि अगर हम यहाँ पर क्यू नॉट चार्ज रख देते हैं, अच्छा इसको हम ऐसे रहने देते हैं थोड़ा सा, हाँ ठीक है, हम अगला सिचुएशन समझाते हैं क्या हम कहना चाह रहे हैं। अगर यहाँ पर क्यू कर दिए और यहाँ पर हम क्यू नॉट कर देते हैं आर डिस्टेंस पर, तो यहाँ पर निकालना चाहिए ELECTRIC FIELD है कितना, तो ELECTRIC FIELD का वैल्यू क्या होता है बताओ, तो फोर्स बाय क्यू नॉट होता है। तो फोर्स कितना दिख रहा है बताओ, के Q Q by R square है ना, इंटू फिर नीचे में क्यू नॉट है ना, क्यू नॉट क्यू नॉट कट गया, तो क्या बचा के क्यू बाय आर स्क्वायर। ये हो गया ELECTRIC FIELD। समझ में आया बात कि नहीं आया? कहेगा वेक्टर फॉर्म बता दो इसका, तो ELECTRIC FIELD वेक्टर कैसे लिखेंगे, तो के Q by R square into R cap लिख लेंगे। और पीछे सिखाए थे आर कैप कैसे लिखते हैं, क्योंकि हमको पता है आर वेक्टर मतलब आर का मैग्नीट्यूड इंटू आर का डायरेक्शन, तो आर का डायरेक्शन क्या हो जाएगा, आर वेक्टर बाय आर का मैग्नीट्यूड, तो ये यूज कर लेंगे। तो यहाँ से के Q R vector by R का क्यूब हो जाएगा ELECTRIC FIELD मैग्नीट्यूड में, सॉरी वेक्टर फॉर्म में। ये क्या हो गया, वेक्टर फॉर्म। समझ में आ गया यहाँ तक बात। अच्छा के का वैल्यू तुम लोग पता है ना, वो याद रख लो, four pi epsilon zero epsilon R Q by Q R vector by R का क्यूब। अच्छा एप्सिलॉन आर कब यूज करेंगे, जब मीडियम होगा, यानी कि अगर बोलेंगे चार्ज है, चार्ज के चारों, चारों तरफ पानी है, चार्ज के चारों तरफ मान लो कि, उम, केरोसिन ऑयल है, केरोसिन ऑयल में चार्ज डाल दिया है, पानी में डाल दिया है, मीडियम कोई भी डाल दिया है ना, लकड़ी के अंदर में चार्ज डाल दिया है, तब हम एप्सिलॉन आर का यूज़ करेंगे ना। तो इन जनरल हम लोग एप्सिलॉन आर का यूज़ नहीं करते हैं। लेकिन सवाल जब बना रहे हैं तो हमारे दिमाग में फॉर्मूला एकदम पूरा फुल फ्लेज लिखना है, ताकि उसके छोटे छोटे वेरिएशंस पे बात हो सके। कि सर पूछेगा ELECTRIC FIELD किस पर डिपेंड करता है, तो चार्ज पर डिपेंड कर रहा है, डिस्टेंस पर डिपेंड करता है, एंड सराउंडिंग मीडियम पर भी डिपेंड करता है कि कितना ELECTRIC FIELD होगा। Is it okay? और कुछ प्रॉपर्टीज़ है ELECTRIC FIELD लाइंस के, हम लोग वो भी देख लेते हैं पहले, फिर आगे बात करेंगे। ELECTRIC FIELD लाइंस के प्रॉपर्टीज हैं। तो पहला जनरेटेड क्या होता है, पीछे सीखे थे, जनरेटेड फ्रॉम पॉजिटिव चार्ज है ना, and terminates into negative charge, ठीक है, यानी कि प्लस में से निकल करके ये माइनस में टर्मिनेट करता है। शुरुआत में भी सीखे थे, उसी बात को हम आगे यहाँ पर भी लिख रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। दूसरा पॉइंट क्या है इसमें, सेकंड पॉइंट क्या है कि they are continuous curve, continuous curve होते हैं ये, मतलब it doesn't have sudden break, इसके पास कोई सडन ब्रेक नहीं होता, यानी रास्ता में कहीं चला चला रास्ते में टूट गया, ऐसा नहीं होने वाला, ठीक है। तो यानी कि एकदम पूरा कंटिन्यू होता है, प्लस से निकला है तो माइनस में जाकर के दम लेगा, नहीं तो बीच में रास्ता में नहीं टूटेगा, ये सही है इसका, ठीक है। और they are differential curve, they are differential curve, ठीक है, यानी इसे किसी भी पॉइंट पर अगर हम लोग डेरिवेटिव निकालेंगे, डिफरेंशिएशन, जो मैथमेटिक्स के बच्चे उसको समझ में आ रहा होगा बात क्या हम करना चाहते हैं, तो किसी पॉइंट पर अगर आप स्लोप ऑफ टेंजेंट निकालोगे तो वो आएगा, है ना, ऐसा नहीं अनडिफाइंड नहीं हो जाएगा, या फिर लेफ्ट डेरिवेटिव राइट डेरिवेटिव के बराबर नहीं होगा, ये बात समझ में आना चाहिए, ठीक है। अब फोर्थ नंबर में है कि electric field is given by tangent drawn to the lines. उस लाइन के ऊपर अगर हम टेंजेंट ड्रॉप कर दें, मान लेते हैं यही हमने लाइन बनाया है ना, तो इस पर अगर हम यहाँ पर कहीं पर टेंजेंट ड्रॉप कर दें, है ना, सपोज कर लो हमने यहाँ पर एक टेंजेंट ड्रॉप कर दिया, तो इधर है ना, यहाँ पर अगर हमको टेंजेंट ड्रॉप कर दें तो ELECTRIC FIELD किधर हो, ये हो गया ELECTRIC FIELD का डायरेक्शन। पूछेगा कि सपोज कर लो कि अगर हम इसको ऐसे करके यहाँ तक लेके आ गए, है ना, ऐसे, तो पूछेगा सर यहाँ बताइए आप अपना ELECTRIC FIELD कितना है इस जगह पर, तो यहाँ पर हम एक टेंजेंट ड्रॉप कर देंगे ऐसे करके, है ना, ऐसे, तो यहाँ पर ELECTRIC FIELD इस डायरेक्शन में होगा। बात समझ आया? तो ELECTRIC FIELD का डायरेक्शन कैसे दिखाएंगे, टेंजेंट ड्रॉप करके, है ना।
अगला कितना था, फोर्थ, फोर्थ के बाद फिफ्थ नंबर पॉइंट देखते हैं। तो फिफ्थ नंबर पॉइंट में क्या कहानी है कि they do not intersect each other, ये एक दूसरे को नहीं काटते, यानी कि रास्ता में गया ऐसे काट दिया फटाफट ऐसा। तो देखो इसके दो तीन सॉल्यूशन हो सकते हैं। जो बुक में है वही है कि एक ही पॉइंट पर दो दो डायरेक्शन पॉसिबल नहीं है, वो वाला थ्योरी है हमारे पास। लेकिन सेकंड यही है कि जो लेफ्ट डेरिवेटिव है राइट डेरिवेटिव के बराबर नहीं होगा इस थ्योरी में। सपोज करो कि इसी पॉइंट के अबाउट अगर हम लोग डिफ्रेंशिएशन निकालें तो इस पॉइंट का टेंजेंट इधर आ रहा है, इस पॉइंट का टेंजेंट इधर आ रहा है, तो मतलब थोड़ा मामला गड़बड़ हो गया। तो एक ही पॉइंट में दो दो डायरेक्शन टेंजेंट का हो नहीं सकता अगर डिफरेंशियल कर्व है तो, इसलिए भी ये कटेगा नहीं। हमारे लिए आंसर इतना ही पता होना चाहिए कि ये एक ही पॉइंट पर दो दो direction of electric field possible नहीं है, है ना। इस तरह से इसको समझ लेना है। और उसके बाद सिक्स्थ नंबर में है कि they do not form close loop, यानी ये क्लोज लूप नहीं बनाता है, ठीक है। ऐसे करके ये ऐसे करके लूप नहीं बना लेगा, ये अपने में हवा में निकल कर हवा में ख़त्म हो गया। भाई जनरेट होने के लिए चार्ज चाहिए, प्लस चाहिए, माइनस चाहिए, जहाँ से निकलेगा जहाँ जाएगा, ये नहीं कि हवा में निकल करके हवा में घुस गया, ये नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये वाला अगला है हमारे पास, जो अगला थ्योरी है, they always generated perpendicular to the conductor, conduct या कंडक्टर नहीं लिखते, चार्ज्ड बॉडी। चार्ज्ड बॉडी से हर समय परपेंडिकुलर निकलेगा। मान लेते हैं ये कोई चार्ज्ड बॉडी ले लिए, इसके सरफेस से कैसे निकलेगा ये चार्ज, हर समय परपेंडिकुलर टू द सरफेस निकलेगा, ऐसे। बात समझ में आ गई नहीं आया? ऐसे एकदम सरफेस से परपेंडिकुलर निकलेगा, कोई दिक्कत है? ऐसे अमीबा नहीं कोई बोल देना कि सर पैरामीशियम बना दिए आप, बायोलॉजी थोड़ी ना पढ़ा रहे हैं जी, है ना। ये हर समय परपेंडिकुलर निकलेगा, सरफेस से हर समय परपेंडिकुलर ही निकलेगा। इसको परपेंडिकुलर नहीं दिख रहा है तो हम समझ सकते हो कि हम ड्रॉ कर रहे हैं, तब फील कर लो कि है परपेंडिकुलर। बात समझ नहीं? अच्छा चलो फिर से अच्छे से ड्रॉ कर देते हैं, लो ऐसे, ठीक है। इस बार देखना, आइए देखो यहाँ से परपेंडिकुलर ऐसे गया, यहाँ से भी ऐसे ही निकले, निकलेगा, बाद में जाकर टेढ़ा हो जाए चलेगा, ठीक है, निकलेगा परपेंडिकुलर। बात समझ आएगी नहीं यार? ऐसे, ठीक है। अगला पॉइंट है हमारे पास, आई थिंक सिक्स नंबर था क्या, एट नंबर पहुंच गए क्या, ठीक है। तो परपेंडिकुलर निकलेगा सरफेस से, हाँ यही निकलता है। अगला पॉइंट है हमारे पास, थक गए जी बोलते बोलते, ठीक है। चार्ज का जो मैग्नीट्यूड होगा जितना ज़्यादा उतना ही ज़्यादा ELECTRIC FIELD लाइंस निकालेगा, है ना। तो, आ, समझ रहे हो बात को, तो नंबर ऑफ ELECTRIC FIELD है ना generated is directly proportional to proportional to the magnitude of charge, magnitude of charge, ठीक है। तो जो नंबर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मैगी के बराबर है। बात समझ में आया? जैसे अगर ओके, ठीक है, तो हम लोगों ने क्या देखा पीछे, हाँ, number of electric field generated is directly proportional to the magnitude of charge. Okay, तो चलो अब आगे देखते हैं। यहाँ से कहने का मतलब ये है कि अगर हम ये कह दें कि मेरे पास एक चार्ज है प्लस और एक चार्ज है माइनस, समझना आप पूरे अच्छे से ध्यान से, तब प्लस से ELECTRIC FIELD निकल रहा होगा, माइनस में जा रहा होगा ऐसे आराम से। अगर हम कह दें कि दोनों में सेम मैग्नीट्यूड का चार्ज है तो आराम आराम से ऐसे ऐसे जितना ये निकालेगा उतना ये खा जाएगा ऐसे करके। बात समझ में आया कि नहीं आया? एकदम सिमेट्रिकल पिक्चर बनेगा। कैसा बनेगा? सिमेट्रिकल पिक्चर, ऐसे एकदम अच्छा वाला, एकदम जो है इज्जत वाला जो बनेगा, एकदम मस्त वाला, ठीक है। बात समझ में इसमें आ रहा होगा इसलिए फोटो अच्छे से, ठीक है। अगर कह दें यहाँ पर चार्ज प्लस है, यहाँ पर भी प्लस या माइनस में, सॉरी माइनस में सेम मैग्नीट्यूड का चार्ज है, लेकिन अगर हम ये कह दें कि ये प्लस है और ये माइनस है, यहाँ पर चार्ज Q1 है, यहाँ पर चार्ज Q2, और ये कह देंगे Q1 बड़ा है Q2 से, इसके पास ज़्यादा चार्ज है तो ज़्यादा ELECTRIC FIELD निकालेगा, ये कम है तो कम में निकालेगा, तो इससे जो निकल रहा होगा ELECTRIC FIELD अभी भी जा रहे होंगे ऐसे, ठीक है, लेकिन इससे ज़्यादा निकलेंगे, तो ज़्यादा निकलेगा तो थोड़ा मामला ऐसा हो जाएगा, है ना। तो ज़्यादा निकल रहे थे ऐसे घुस घुस करके इसमें घुसेगा, इसमें घुसेगा, तो मतलब जितना होगा सब सोख लेंगे अपने अंदर, ठीक है ना। ऐसा सीन होगा यहाँ पर। बात समझ आया कि नहीं आया? ऐसे, ठीक है, तुम निकालो तो सही बिल्कुल, मतलब है ना, तो अंदर ऐसा ठूस ठूस करके डालेंगे अंदर, ऐसा वाला सीन हो जाएगा। बात समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, ऐसे। और अभी भी इसका बेचारा का बहुत सारा रह ही गया, मतलब एब्जॉर्बेशन कैपेसिटी कम है, जनरेशन कैपेसिटी तगड़ा वाला है। बात समझ आया कि नहीं आया? ये सीन हो जाएगा यहाँ पर। बैठा दिमाग में, ओके, आगे बढ़े। अच्छा, अगर वही कह दें कि मेरे पास प्लस और प्लस है तो क्या सीन होगा भाई, दूर भागो जितना जल्दी हो सके, ठीक है, एकदम दूर दूर रहो, ठीक है, ऐसा, क्योंकि दोनों स्वार्थ पूर्ति होना चाहिए। बात समझा? इतना बात तो तुम लोग को पता होगा, है ना, नहीं पता? पता है। अब आगे बढ़ते हैं यहाँ से, और यहाँ पर जो कोई ELECTRIC FIELD नहीं बनेगा, ऐसा ELECTRIC FIELD हम लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। ओके, यहाँ तक हम लोग को बात समझ में आ चुका है। आगे बढ़े यहाँ से, ठीक। ELECTRIC FIELD में एक दो चीज़ और समझ लेते हैं कि अगर हम कहें कि मेरे पास एक यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD है और यहाँ पर हम लोग समझते हैं मोशन ऑफ चार्ज क्या हो रहा होगा, मोशन ऑफ चार्ज के ऊपर बात कर लेते हैं। तो अगर हमारे पास एक चार्ज है, है ना, और एक ELECTRIC FIELD ऐसे करके है, तो हम जानते हैं इस पर फोर्स लग रहा होगा। तो फोर्स का वैल्यू कितना होता है, क्यू ई होता है, ये पढ़े थे, जो कि एम ए के बराबर हो जाएगा। और हम जानते हैं एक्सेलरेशन जो होता है वो क्यू ई बाय एम के बराबर हो जाएगा। वेक्टर में ही लिखना है इस चीज़ को। और फोर्स किधर होगा, ELECTRIC FIELD के डायरेक्शन में होगा, याद रखना है इस बात को।
ठीक है, अगर हमको ये, अगर हम यहाँ पर एक एग्जांपल लें, समझना है बात को, एग्जांपल नंबर वन अच्छे से। अगर ये ELECTRIC FIELD है, यहाँ से तक का डिस्टेंस मान लेते हैं डी है, और इस चार्ज को अगर हम इनिशियली रेस्ट से रिलीज किए हैं, है ना, तो सोच के देखो यू जीरो हो गया, एक्सेलरेशन मेरे को पता है, डी डिस्टेंस के बाद अगर पूछेगा यहाँ पर किस रफ्तार से चल रहा था, तो क्या नहीं निकाल सकते हैं? कैसे लिखोगे सर? इनिशियल रफ्तार जीरो, एक्सेलरेशन कितना, तो क्यू ई बाय एम, आगे समझे, और डिस्टेंस कितना हो गया, डिस्प्लेसमेंट जो इसका बॉडी का वो डी हो गया। ये तीन चीज़ पता चल गया है, तो हमको अगर वेलोसिटी निकालना है तो क्या लिखेंगे, वी स्क्वायर माइनस में U square equal to two A S होता है फॉर्मूला, ये पढ़े हैं ना। तो वी का स्क्वायर इनिशियल रफ्तार जीरो, टू एक्स क्या लिखेंगे, क्यू ई बाई एम, और एस के जगह पे डी, तो वी इक्वल टू हो गया root over two Q E D by M, है ना। इस रफ्तार से ये चार्ज यहाँ निकल जाएगा। बैठा दिमाग में, खत्म आंसर। ठीक है, एक्सेलरेशन हमको पता चल गया, भी पता चल गया, और तो कुछ है नहीं इसमें, है ना। कितना समय लगेगा, हाँ समय अगर निकालना है तो कैसे निकालेंगे, तो S equal to U T plus में हाफ ए टी स्क्वायर से, है ना, ये भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो एस कितना है, डी, यू जीरो है, हाफ ऑफ एक्सेलरेशन के जगह पे Q E by M use करेंगे। एक्सेलरेशन का वैल्यू अब सीधे याद रख लो, क्यू ई बाई एम होता है। समय हो गया टी का स्क्वायर, तो टाइम जो हो जाएगा वो हो जाएगा two M D by Q E का रूट। इतना देर में चार्ज वहां डी डिस्टेंस कवर कर लेगा। उम्मीद करते हैं समझ में आ गया ये बात। एग्जाम्पल नंबर टू पे बात करते हैं। एग्जाम्पल नंबर टू, अगर हम कह दिए कि यही ऐसे करके ये प्लस है और ये रहा माइनस, ठीक है, और यहाँ पर से अगर हम एक प्लस क्यू चार्ज को किसी भी रफ्तार से ऐसे फेंक दिए, है ना, किसी भी रफ्तार से फेंक दिए, तो ये चार्ज ऐसे जाएगा नहीं, क्योंकि सोच के देखो प्लस और माइनस के बीच में हमने एक ELECTRIC FIELD ऐसे बना के रखा है, तो ऐसा फोर्स इधर लगेगा, है ना, समझ रहे बात को। तो चार्ज का पाथ सोचो तो कैसे, ये प्लस वाला धकेलते चल जाएगा तो ये ऐसे आ जाएगा, नहीं आ जाएगा ऐसे, बात समझा, चार्ज ऐसे निकलेगा। सोच के देखो किसी भी इंस्टेंट पर जब चार्ज यहाँ होगा, अच्छे से बात समझना, अभी तक नहीं समझो तो एकदम पूरे अच्छे समझ लो ये पूरे फिनोमेना को, इसे फोर्स इधर लग रहा होगा क्यू ई, क्योंकि सर ELECTRIC FIELD तो प्लस से माइनस की तरफ होगा ना, तो प्लस से निकलेगा माइनस की तरफ ELECTRIC FIELD जाएगा, ये बात तो फील हो गया अब तक, प्लस से निकलता है माइनस की तरफ ELECTRIC FIELD लाइन जाता है, इतना तो पता है हम लोग को। तो सर फोर्स में तो उधर लग रहा होगा, जिधर ELECTRIC FIELD उधर फोर्स होता है, तो ये बात हम लोग जानते हैं। तो इधर की तरफ क्यू ई हो गया, तो इस चक्कर में एक्सेलरेशन भी इधर होगा ना, एक्सेलरेशन होगा क्यू ई बाई एम, किधर हुआ, इधर की तरफ। तो हमारे पास दो चीजें हो गई, एक हो गया एक्स एक्सिस डायरेक्शन, जो अगर हम इधर की तरफ एक्स मान लें, नीचे की तरफ वाई मान लेते हैं ना, ऐसा कर लेते हैं एक्स और वाई। तो सर इनिशियली एक्स के तरफ क्या रफ्तार है, भी, अच्छा इसको भी के जगह पर हम यू ही कर लें तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, उसको यू ही लिख लेते हैं, क्या लिख लेते हैं, यू।
ठीक है, इसको यू मान लो, है ना, शुरुआत का रफ्तार है यू, जिस रफ्तार से फेंका गया है तो यू है, है ना, एक्स डायरेक्शन में। एक्सेलरेशन एक्स डायरेक्शन में नहीं ना है सर जी, इधर की तरफ तो है नहीं। और हम लोग इतना तो आप लोग जानते ही हैं कि परपेंडिकुलर डायरेक्शन के मोशन को, मतलब इधर वाले को इधर वाले से कोई दोस्ती नहीं होता, बस समय वगैरह सेम कर लिए खाली और कुछ नहीं, ठीक है। और ये डिस्टेंस मान लो कि ये डिस्टेंस एल है यहाँ से तक का, है ना, तो डिस्प्लेसमेंट एक्स डायरेक्शन में हो गया एल। वाई में देखो इनिशियली वाई डायरेक्शन में कोई रफ्तार था, सारा तो सर हमने ऐसे फेंका था, देखो सारा ही हमने ऐसे फेंका है, नीचे तो फेंका नहीं है कोई रफ्तार दे करके, तो इनिशियली वाई डायरेक्शन में कोई रफ्तार नहीं है, लेकिन एक्सेलरेशन है वाई रफ्तार में, कितना है क्यू ई बाई एम हो गया। डिस्प्लेसमेंट हमको निकालना है, है ना, एस वाई कितना होगा, या फिर मान लो कि ये डिस्टेंस भी दिया हुआ है डी, है ना, ये भी डिस्टेंस मान लो कि डी है दिया हुआ, तीन चीज़ तो यहीं से पता चल गया। तो यहाँ से कौन कौन सा फॉर्मूला लगा लेंगे, हाँ कितना समय लगा और कितना वेलोसिटी लगा होगा, है ना, तो वी वाई निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन में, तो वी वाई का स्क्वायर यू वाई का square equal to two A Y S Y, ऐसे लिख लेंगे। वाई डायरेक्शन में वाई का इक्वेशन, एक्स में एक्स का इक्वेशन, बस, ठीक है। तो वी वाई का स्क्वायर हो गया, यू जीरो हो गया, टू एक्स में जब क्या लिखेंगे क्यू ई बाय एम, और एस वाई की जगह पे डिस्प्लेसमेंट डी, ठीक है। तो वी वाई का वैल्यू क्या हो गया, root over two Q E D by M, इधर का रफ्तार, यानी कि जब चार्ज यहाँ से निकल रहा होगा तो नीचे की तरफ का रफ्तार इतना हो गया, इधर का रफ्तार तो यू ही रहेगा ना सर जी, ये तो यही रहेगा, यानी कि इधर का रफ्तार वी वाई है, इधर का रफ्तार यू हो गया। बात समझ में आ गया, चलो ठीक है। तो इस तरह से मोशन का हम लोग स्टडी कर सकते हैं। और भी इसमें समझाएं, ये जो पाथ होगा ये पाथ याद रखना है कि पैराबोलिक होता है, ठीक है, पैराबोलिक पाथ होता है। हम बस एक छोटा सा एक, अ, इलस्ट्रेशन ले रहे हैं ताकि बात समझ में आए, हम ये पूरा चैप्टर नहीं पढ़ा रहे हैं, बस छोटी छोटी बातें हैं, है ना, कंप्लीट के लिए। ओके, अब आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक इसी में। अगर कह दिया कि हमारे पास एक चार्ज है क्यू, इसके कारण किसी आर डिस्टेंस में कितना ELECTRIC FIELD होगा, तो सर यहाँ पर होगा के क्यू बाय आर स्क्वायर, ठीक है। अगर कह दिया दूसरा, है ना, एग्जाम्पल नंबर टू पे, ये एग्जाम्पल नंबर वन था, ठीक है। अगर चार्ज है यहाँ पर क्यू, एक चार्ज यहाँ पर क्यू है, कह दिया यहाँ पर ELECTRIC FIELD बताओ, तो एक इधर की तरफ ये भी क्यू है और ये डी मान लो, ये भी डी मान लो, तो इसके कारण ELECTRIC FIELD क्या हो जाएगा, के क्यू बाय डी स्क्वायर, इधर भी जाएगा के क्यू बाय डी का स्क्वायर। सॉल्व करने के लिए ELECTRIC FIELD नेट निकालेंगे, तो कैसे निकालते हैं, इधर की तरफ बताए थे ना अभी, माइनस में आई कैप लेने के लिए फोर्स वाला जैसे बनाए थे एकदम वैसे ही, क्योंकि वेक्टर है तो वैसे ही यूज करेंगे, माइनस में जे कैप, ठीक है। तो क्या लिखेंगे यहाँ पर से, माइनस में के क्यू बाय डी का स्क्वायर आई कैप, माइनस में के Q by D square J cap, ऐसा हो जाएगा यहाँ से। बाकी तुम लोगों को पूरा कहानी अब तक पता है कि कैसे यूज करेंगे, आई कैप प्लस में जे कैप हो जाएगा, माइनस में के क्यू बाय डी का स्क्वायर अच्छा क्यों हम यहाँ माइनस माइनस क्यों लिख रहे हैं, अगर मैग्नीट्यूड पूछेगा तो क्या लिखेंगे हम वो लिख देते हैं, है ना, सीधा। तो ये क्या हो जाएगा मैग्नीट्यूड में एक्स वन का स्क्वायर वन का स्क्वायर, यानी कि रूट टू हो गया, रूट टू के क्यू का स्क्वायर बाय डी का स्क्वायर, ये हो गया मैगी इसका, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर थ्री पर बात करते हैं। एग्जाम्पल नंबर थ्री पर क्या होगा, थ्री में अगर बोल दिया यहाँ पर हमारे पास सेम सवाल है, क्या क्या हम लोग ये सब सवाल को अब ट्राई कर सकते हैं कि इसके कारण क्या लग रहा होगा, है ना, इसके कारण क्या लग रहा होगा, सेम सवाल है, पूछेगा इस पर बता दो, तो इसके कारण सर ELECTRIC FIELD इधर लग रहा होगा, इसके कारण इधर लग रहा होगा, तो नेट सिक्सटी डिग्री पर समझ में आ चुका है, तो हम वैसे ही बना लेंगे। अगर हमारे पास चार चार्ज दे दिया है, कितना चार्ज दे दिया है, एक दो तीन चार, हमको ऐसे कारण बोल दिया कि अब बता दो नेट ELECTRIC FIELD यहाँ पर कितना होने वाला है। एक चार्ज क्यू है, यहाँ पर भी क्यू है, यहाँ पर भी क्यू है, यहाँ पर भी क्यू है, यहाँ पर पूछा इस वाले पॉइंट पर, तो कैसे निकालेंगे, तो सर इसके कारण इधर की तरफ होगा, इसके कारण सर इधर की तरफ होगा, इसके कारण सर इधर की तरफ होगा। सुनाई पड़ा नहीं पड़ा, फिर सुनो, इसके कारण ये वाला जो चार्ज है ऊपर वाला, ऊपर वाला चार्ज, उसके कारण इधर पर इधर along the line joining them, नीचे की तरफ, नीचे वाले कारण इधर, और कोना कोनी वाला डायगोनली जो अपोजिट वाला उसके कारण सीधे इधर, है ना। तो अगर हम मान लें कि डिस्टेंस डी है ऐसे, ठीक है, तो ये जो फोर्स होगा, ये जो ELECTRIC FIELD होगा, ई बोल देते हैं इसको, ई बोल देते हैं, तो ई का वैल्यू क्या होगा, जो हमने बोल दिया ई है और इसको हम ई डैश कर देंगे बाद में, ई का वैल्यू क्या हो जाएगा, बोलोगे सर के क्यू का स्क्वायर बाई डी का स्क्वायर, ये वाला ई हाई आई के तरफ, ठीक है, और दूसरा ई के अनुसार है ना, इसको हम ई वन कर देते हैं, इसको हम ई टू कर देते हैं, ई वन ई टू कितना हो जाएगा, ये माइनस में जे कैप हो जाएगा ना, के क्यू का स्क्वायर बाई डी का स्क्वायर माइनस में जे कैप, और ई डैश का वैल्यू कितना है, ये हो जाएगा के क्यू का स्क्वायर बाय ये डिस्टेंस कितना है, डी रूट टू हो गया, डायगोनल का लेंथ डी रूट टू, तो डी रूट टू का होल स्क्वायर, ये मैग्नीट्यूड में लिख देते हैं, डायरेक्शन में हमको इसको तोड़ना पड़ेगा 45 डिग्री के आसपास में इधर इधर, है ना। तो चलो अगर हम मैग्नीट्यूड में बात करें तो सर ये दोनों तो एक दूसरे का परपेंडिकुलर है, तो इसका जो नेट ELECTRIC FIELD आएगा वो तो इधर ही आएगा, तो वो तो ई रूट टू हो जाएगा। तो नेट ELECTRIC FIELD क्या बना यहाँ पर, तो अगर हम पूछें नेट ELECTRIC FIELD क्या हो जाएगा, तो ई रूट टू प्लस में ई डैश। अब ई का तो मैग्नीट्यूड यही है, सिर्फ मैग्नीट्यूड देख लो, तो क्या हो जाएगा के क्यू का स्क्वायर बाय डी स्क्वायर, अब प्लस में ये हो गया ई डैश, मतलब के क्यू का स्क्वायर बाय डी का स्क्वायर इंटू टू, इसको ऐड कर लेंगे तो आई थिंक थ्री के क्यू का square by two D square answer हो जाएगा। आगे बात समझ में, ओके, अब इसके आगे देखते हैं गॉस लॉ। गॉस लॉ के जानने के पहले हम लोग एक चीज़ सीख लेते हैं। सबसे पहले इलेक्ट्रिक फ्लक्स, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है? तो ये होता है डॉट प्रोडक्ट, है ना, dot product of electric field vector, ठीक है, एंड एरिया वेक्टर, ठीक है, बस यही। या फिर इसी को बोलते हैं द स्ट्रेंथ ऑफ, है ना, strength of electric field passing through any area, ठीक है। ये सपोज करो तो यही मेरा एरिया है और यहाँ से अगर हम आ, कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड्स को पास करवाना चाहते हैं ऐसे ऐसे, तो यहाँ पर एरिया वेक्टर अगर हम ऐसे दिखा दें, ELECTRIC FIELD यहाँ पर अगर हम ऐसे दिखा दें और दोनों के बीच का अगर हम थीटा कर दें तो यहाँ जो फ्लक्स होगा वो हो जाएगा E vector dot of area vector, जिसको हम कह देंगे ई ए कॉस थीटा, ठीक है, ये फ्लक्स हो जाएगा। दो तीन चीज़ और सीख लेते हैं फटाफट। यूनिट क्या हो जाएगा, newton per coulomb into metre square, area के लिए मीटर पर मीटर स्क्वायर हो जाएगा और ELECTRIC FIELD का न्यूटन पर कुलम्ब हो जाता है। पूछेगा डायमेंशन बता दो, तो न्यूटन के लिए M L T minus two, coulomb के लिए ए टी, मीटर के लिए एल स्क्वायर। तो यहाँ से हो गया एम एल का क्यूब टी माइनस थ्री और ए इनवर्स, ये इसका डायमेंशन हो जाएगा। दो तीन बात सीख सकते हैं यहाँ से फटाफट, है ना, कि अगर थीटा का वैल्यू जीरो डिग्री हो, थीटा का वैल्यू अगर नाइन्टी डिग्री हो, थीटा का वैल्यू अगर वन एटी डिग्री हो, थीटा का वैल्यू अगर जीरो डिग्री है तो जो फ्लक्स हो जाएगा वो हो जाएगा ई ए कॉस जीरो डिग्री, सीधा बात है, यानी ई ए हो जाएगा। यानी कि अगर हम कहते हैं कि एक एरिया है हमारे पास, इस एरिया से होकर के ELECTRIC FIELD ऐसे आ रहा है, तो अगर हम एज्यूम करें, हाँ जो भी एरिया है, मान लो ये यही मेरा एरिया है, इससे अगर ELECTRIC FIELD, तो पूरा एरिया से होकर के जो ELECTRIC FIELD क्रॉस कर गया उसको कहते हैं फ्लक्स, ठीक है। अब सोचिए एरिया ऐसे फ्लैट और उससे ऊपर से ऐसे निकल गया तो कोई पास नहीं किया, इस एरिया से घुस करके कोई पास नहीं किया, इसलिए फ्लक्स जीरो है ना। अब इसके लिए जीरो कैसे हुआ, तो हम सरफेस एरिया वेक्टर ऐसे लिखते हैं। मतलब अगर मान लो कि कोई सरफेस एरिया ऐसे है, एरिया समझ में आ रहा है ना, एरिया तो बड़े हो ना, एरिया इतना होता है, तो एरिया वेक्टर क्या होगा, सरफेस के परपेंडिकुलर एरिया वेक्टर दिखाते हैं, ठीक है। तो अगर ELECTRIC FIELD ऐसे, एरिया वेक्टर ऐसे है, तो ELECTRIC FIELD ऐसे आ रहा है, तो एरिया वेक्टर इधर हो गया, आगे समझ में। और अगर एरिया ऐसे है तो एरिया वेक्टर ऐसे हो जाएगा, ELECTRIC FIELD ऐसे हो जाएगा, एरिया वेक्टर ऐसे, ELECTRIC FIELD ऐसे, तो फ्लक्स हो जाएगा जीरो। और अगर ऐसे हो गया तो एरिया वेक्टर इधर, ELECTRIC FIELD ऐसे, तो फ्लक्स जो होगा वो निगेटिव हो जाएगा, लेकिन होगा ये, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर समझने के लिए था, यानी कहने का मतलब ये हो गया इस पूरे कहानी में कि एरिया वेक्टर ऐसे और ELECTRIC FIELD भी हमारा ऐसे।
इसमें हो जाएगा फ्लक्स का वैल्यू जीरो, क्योंकि कॉस नाइन्टी का वैल्यू जीरो जाता है। इसमें क्या होगा, मान लो कि एरिया वेक्टर ऐसे है, ELECTRIC FIELD भी ऐसे है, तो एरिया वेक्टर इधर हो गया, ये सरफेस एरिया ऐसे है लेकिन एरिया वेक्टर इधर और ELECTRIC FIELD इधर। और इस कंडीशन में क्या हो जाएगा कि एरिया वेक्टर अगर हम इधर ले लेते हैं और ये हो गया ELECTRIC FIELD ऐसे, तो इस कंडीशन में फ्लक्स जो आएगा वो हो जाएगा माइनस में ई ए। क्यों? क्योंकि कॉस वन एट्टी का वैल्यू माइनस वन होता है। ये तीन बात हम लोगों ने यहाँ से समझ लेना है, ठीक है। जैसे अगर एग्जाम्पल के तौर पर अगर हमको पूछ लिया कि अगर ELECTRIC FIELD दिया हुआ है, है ना, hundred newton per coulomb I cap plus में two hundred newton per coulomb J cap plus में three hundred newton per coulomb K cap, है ना, और एरिया जो है इज, uh, अलोंग, ठीक है, एक्स एक्सिस है ना, ऐसे नहीं, इज एरिया इज इन हम लिख देते हैं यहाँ से एक्स वाई प्लेन, है ना, area is in X Y plane ऐसे लिख लेते हैं, या फिर तीनों प्लेन में ही डिस्कस कर लेते हैं, इसको भी हटाई दे रहे हैं, है ना, तीनों सवाल ही कर लेते हैं, ज़्यादा अच्छा रहेगा, बात समझ में ज़्यादा आएगा हम लोग को, है ना। तो पहला एग्जाम्पल ले लेते हैं, पहले कंडीशन में केस नंबर वन पे बात कर लेते हैं। सपोज कर लो कि मेरे पास एक एरिया जो है वो हमारा एरिया ऐसे है, ऐसे ये रहा एरिया, है ना, मान लो टेन मीटर का और टेन मीटर का एरिया है ये। सोच के देखो इसका एरिया वेक्टर किधर होगा, तो ये एज्यूम कर लो ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया, ये हमारा वाई एक्सिस हो गया और ये हमारा जी एक्सिस हो गया। तो इसका एरिया वेक्टर किधर होगा, सरफेस के परपेंडिकुलर। तो सरफेस तो है हमारा एक्स वाई प्लेन में है, तो उसका एरिया वेक्टर होगा जेड की तरफ। एरिया वेक्टर किधर होगा, जेड की तरफ। ये हो गया एरिया वेक्टर। तो अगर हम एरिया वेक्टर लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे, एरिया पहले कितना होगा, टेन इंटू टेन और होगा के की तरफ। अब आया समझ में कैसे लिखे, एरिया, एरिया कितना है, टेन इंटू टेन का, वो लेंथ ब्रेथ पता चल गया, हाई डायरेक्शन जेड की तरफ, इसलिए माइनस सॉरी के कैप, है ना। तो यहाँ से आ गया हमारे पास हंड्रेड के कैप। तो फ्लक्स कितना हो जाएगा, ई इंटू एरिया वेक्टर का डॉट। तो डॉट में क्या करेंगे, के वाले को कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, आई और जे। डॉट में क्या होता है, आई वाले को आई के साथ, जे वाले को जे के साथ, के वाले को के वाले के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। अब आई और जे तो है ही नहीं इसके पास, तो के वाले को के वाले से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो मतलब कहने का मतलब हो गया हंड्रेड आई कैप प्लस में टू हंड्रेड जे कैप प्लस में थ्री हंड्रेड के कैप है, इसको डॉट करवाना है हंड्रेड के कैप से। तो कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, सिर्फ इसको इससे करवाएंगे ना, के वाले को के से। तो कितना हो जाएगा यहाँ से थ्री हंड्रेड इंटू हंड्रेड, ये हो गया हमारे पास थ्री इंटू टेन पे पावर, देख लो कितना, फोर है क्या, four newton metre square per coulomb answer. और ये एक याद रखना है कि स्केलर क्वांटिटी है, पीछे हम लिख देते हैं यहाँ पर से, ये एक स्केलर क्वांटिटी है, एकदम याद रखना चाहिए सब चीज़, ठीक है, ये स्केलर क्वांटिटी है। तो ये आ गया हमारे पास, है ना। अगर सपोज करो सेकंड एग्जांपल में अगर हम बात करें, कुछ इस तरह का सीन दिया हुआ है, इसमें एरिया लेकिन हम ऐसे बदल देते हैं, एरिया हम ऐसे कर दे रहे हैं इसमें, ये हो गया हमारा एरिया वेक्टर। तो ये हमारा 10 मीटर इंटू 10 मीटर का है ये, तो इसका एरिया वेक्टर इधर की तरफ हो जाएगा क्या, यानी एक्स की तरफ हो गया ना, ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया और ये जेड हो गया। तो जो एरिया वेक्टर आ रहा होगा वो तो एक्स की तरफ आ जाएगा इस बार। तो एरिया वेक्टर कितना लिखे हैं, अभी वही लिखे ना 100 आई कैप। तो फ्लक्स क्या हो जाएगा इसका, E vector dot of area vector, मतलब 100 आई कैप प्लस में 200 जे कैप प्लस में 300 के कैप को अगर हम डॉट करवा दिए कितना है 100 आई कैप से, तो इसको इस बार कैसे आई वाले को आई वाले से, ये है आई और ये है आई, इसको इससे डॉट करवाएंगे, जब फ्लक्स आएगा 100 इंटू हंड्रेड हो जाएगा, यहाँ से हो गया ten by four newton metre square per coulomb answer. ठीक है, और थर्ड केस क्या हो सकता है, अगर हम थर्ड केस पे बात करें तो ये कुछ इस तरह का सीन हो सकता है, है ना, कि इस बार एरिया हम अगर हम इधर ले लेते हैं इस प्लेन में ऐसे, तो एरिया वेक्टर इस बार इधर की तरफ हो जाएगा, है ना। तो इस बार एरिया वेक्टर कितना हो गया हमारे पास, अभी भी टेन इंटू टेन, लेकिन जे कैप की तरफ हो जाएगा, है ना। तो समझ में आ गया, ये हो गया हमारे पास हंड्रेड जे कैप। तो फ्लक्स हो जाएगा हमारे पास का हंड्रेड आई कैप प्लस में टू हंड्रेड जे कैप प्लस में three hundred K cap into hundred J cap. तो जे वाले को जे वाले से मल्टीप्लाई कर लिए, तो यहाँ से हो गया टू हंड्रेड इंटू हंड्रेड, तो बेसिकली टू इंटू टेन पे power four newton metre square per coulomb answer. अब तीनों ही सवाल को ऐसे सोचो, पहला सवाल को देखो ध्यान से, क्या हुआ कि पहले में ELECTRIC FIELD देखो किधर की तरफ है, तो ELECTRIC FIELD तो तीनों ही है ना डायरेक्शन में, एक्स में है जा रहा है थ्री सौ हंड्रेड, वाई में जा रहा है टू हंड्रेड और जेड में जा रहा है थ्री हंड्रेड। दिख रहा है यहाँ से एरिया है हमारा जेड की तरफ, है ना, एरिया जो है ना ऐसे देखो ऐसे है एरिया, तो जेड की तरफ वाला ELECTRIC FIELD इसमें घुसेगा, एक्स वाला तो सरफेस के पैरेलल निकल जाएगा और वाई वाला भी सरफेस के पैरेलल निकल जाएगा। तो जो इसमें से घुस करके निकला वो तो इधर वाला ELECTRIC FIELD होगा या फिर इधर वाला होगा, बात समझ आ गई यार, ऐसे वाला या ऐसे वाला, क्या आवाज़ कर रहा है पता नहीं, ठीक, ये बात समझ आया। तो कुछ सीन ऐसे आ जाएगा। तो इधर वाला ELECTRIC FIELD कौन है, तो जो थ्री हंड्रेड है, जो जेड की तरफ जा रहा है, तो थ्री हंड्रेड इंटू हंड्रेड देखो आया वही, है ना। सिमिलरली अगर हम यहाँ सेकंड में बात करें तो इलेक्ट-, इस बार ELECTRIC FIELD है हमारा, देखो एरिया वेक्टर किधर है, ऐसे है ना, वाई जेड प्लेन में ऐसे है, तो इधर वाला ELECTRIC FIELD लेंगे, तो जो इधर है कौन, एक्स वाला है, तो इसलिए हमें एक्स वाले से मल्टीप्लाई किया था। और अगले वाले में दिख रहा है कि इस बार एरिया वेक्टर है ऊपर, तो इधर वाला चाहिए यानी वाई वाला चाहिए, इसलिए वाई का वाई से मल्टीप्लाई किया। सिंपल आंसर था, डायरेक्ट भी हम ऐसे भी सॉल्व कर सकते थे। ये तो एक मैकेनिकल तरीका हुआ, चुटकी में ऐसे सॉल्व हो सकता था। क्लियर हो गया बात, तो फ्लक्स यहाँ तक समझ में आ गया, ठीक है। अगर कह दिया कि अगर हमारे पास ये सपोज करो ऐसे करके नॉन यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD है, दो तीन बात हम सिर्फ पूछना चाह रहे हैं, है ना। मान लो कि नॉन यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD है, ठीक है, तो एक दो बात पता होना चाहिए कि अगर नॉन, जहाँ पर ज़्यादा स्टीप्ड है ELECTRIC FIELD, जहाँ पर ज़्यादा घना है वहाँ पर स्ट्रेंथ ELECTRIC FIELD का ज़्यादा होगा, दूर में ELECTRIC FIELD का स्ट्रेंथ कम होगा, ठीक है। तो अगर हम ये कह दें यहाँ से, अगर हमें छोटा सा बात बताएँ ऐसे, और यहाँ पर एक ऐसे एरिया बना दिए, पूछे किसमें से फ्लक्स ज़्यादा पास कर रहा है, साफ दिख रहा है सर इसमें से तीन गो लाइन पास किया, इसमें से एक गो पास किया है, तो इसका अगर मान लो फ्लक्स फाइव वन है, इसका फ्लक्स फाइव टू है, तो साफ कह दोगे ना सर फाइव वन में फ्लक्स ज़्यादा है। बात समझ में आया कि क्या है strength of electric field passing through any area, तो जहाँ पर नज़दीक है वहाँ पर स्ट्रेंथ भी तो ज़्यादा है, तो इसलिए ज़्यादा फ्लक्स पास किया। ऐसे भी सोच सकते हैं, मोटा मोटी साफ दिख रहा है सर तीन गो लाइन उसमें पास किया, इसमें एक गो पास किया, तो उसमें फ्लक्स ज़्यादा हो जाएगा सर पहला वाला में। समझ में आया? तो ऐसे समझ में आना चाहिए। अगर ये नॉन यूनिफॉर्म था, क्या था यहाँ पर, नॉन यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD था, अगर यूनिफॉर्म होता तो फ्लक्स हर जगह सेम हो जाएगा। कहने का मतलब क्या है कि अगर हम ये कुछ ऐसा सीन ले लेते हैं, यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD ले लेंगे तो फ्लक्स क्या हो जाएगा इसमें, इसमें फ्लक्स यहाँ फाइव वन है, यहाँ पर फाइव टू है, तो इसमें फाइव वन और फाइव टू बराबर हो जाएगा, क्योंकि जितना स्ट्रेंथ पहले में घुसा है सर अगले में भी तो उतना ही है। ये किसके लिए बताओ तो, फॉर यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD. बात समझ में आया कि नहीं आया? दैट्स इट। अब जा करके हम लोग स्टडी कर सकते हैं गॉस लॉ का। गॉस लॉ क्या बोलता है कि जो, अ, net flux through any close surface, close surface is equal to Q enclosed by epsilon zero, ये होता है, ठीक है। जो फ्लक्स होगा वो, जिसको हम लोग integral of E dot D A भी कहते हैं, ठीक है, जो कि ई डी ए था। अगर मान लो कि नॉन यूनिफॉर्म ELECTRIC FIELD है या फिर अजीब सा सरफेस एरिया है, तब हम इंटीग्रल करके भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ से Q enclosed by epsilon zero, ये होता है गॉस लॉ। कहने का मतलब क्या है यहाँ पर, अगर मान लो कि अजीब सा हम एक सरफेस एरिया बना लिए, मतलब एक सर थ्री डी स्पेयर, ये थ्री डी शेप है, ये थ्री डी शेप है, ये, ये बात समझ में आना चाहिए, ठीक है। सर्कल नहीं है ये, नॉट अ सर्कल या नॉट अ, प्लेनर फिगर, ये पूरा पूरा स्फेयर टाइप का ऐसा, ठीक है, या फिर अमरूद टाइप का है, पपीता के तरह है। समझ गए बात को, समझ गया? पपाया, पपीता, वाटरमेलन, ठीक, अगर मान लो कि यहाँ पर बात समझ में आया, ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर एक चार्ज Q1 कर लेते हैं, यहाँ पर चार्ज Q2 कर लेते हैं, यहाँ पर Q3, यहाँ पर Q4, यहाँ पर Q5 कर लेते हैं, तो कहता है ये फ्लक्स जो होगा सर, तो अंदर में इनक्लोज चार्ज कितना है, तो अंदर में तो सर Q3 दिख रहा है प्लस में, ये माइनस कर लेते हैं, इसको प्लस कर लेते हैं, तो प्लस में Q3, माइनस में Q4 दिख रहा है, प्लस में Q5 दिख रहा है, बाय एप्सिलॉन जीरो हो जाएगा। बात समझ आया कि नहीं आया? अंदर वाला चार्ज देखना, बाहर वाला के लिए नहीं देखेंगे ना, बाहर वाला बाहर जाने, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं, बोल देगा एक यही सरफेस है, यहाँ पर प्लस में वन कूलम रख दिए, यहाँ पर माइनस में टू कूलम रख दिए, यहाँ पर प्लस में थ्री कूलम कर दिए, यहाँ पर प्लस में फोर कूलम कर दिए, यहाँ पर माइनस में फाइव कूलम कर दिए। बोलेगा आप फ्लक्स बताओ, तो अंदर में कितना, plus one minus one, sorry ये टू है ना रे, हाँ माइनस टू और प्लस में थ्री, ये टू है लिखा हुआ, बाय एप्सिलॉन जीरो है ना। तो क्या हो गया यहाँ से देखो, तो थ्री वन फोर में से दो चला गया, तो टू अपॉन एप्सिलॉन जीरो हो गया, नहीं हो गया आंसर, ठीक है। तो अगर हम बोल दें कि हमारे पास कोई एक स्फेयर है, इस स्फेयर में चार्ज क्यू है, तो बताओ फ्लक्स कितना हो जाएगा, क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो, ठीक है। अगर कोई कह देगा ट्रायंगुलर पिरामिड है, क्या ये ट्रायंगुलर पिरामिड है, इसमें बीच में कोई चार्ज रख दिया है क्यू, अंदर में सेंटर पर सब जगह चार्ज रखेंगे है ना, इसके सेंटर पर एक चार्ज क्यू रखा गया, तो फ्लक्स कितना हो जाएगा, क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो। कह दिया कि अगर हम बोल देंगे क्यूबिकल रीजन है, क्या है, क्यूबिकल रीजन है, तो क्यूबिकल रीजन में अगर हम एक चार्ज रख दिए तो बता दो कितना फ्लक्स हो जाएगा, क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो। यानी सिर्फ क्लोज होना चाहिए, उसके अंदर में Q upon epsilon zero flux होगा, नेट फ्लक्स। और सोच के देखो, अगर क्यूबिकल रीजन से net flux Q upon epsilon zero है तो वन फेस से कितना फ्लक्स बन रहा होगा, है ना। ये तो नेट फ्लक्स था, ये क्या था, नेट फ्लक्स था। तो अगर हम पूछें flux through one face, flux through one face क्या हो जाएगा, तो sir Q upon six epsilon zero लिखने में हमको कोई दिक्कत होगा? अरे ऐसे समझो कि इस एक क्यूबिकल रीजन है, उसके सेंटर पर एक चार्ज रख दिया, तो वो चार्ज से जो फील्ड निकल रहा होगा चारों तरफ निकल रहा होगा, तो छह साइड में निकल रहा होगा, तो सिर्फ एक साइड है कितना, तो Q by six epsilon zero. आगे समझ में ऐसे समझ सकते हैं, ठीक है। तो इसी में एनसीईआरटी में एक सवाल है कि सर पूछ रहा है कि एक चार्ज है, उसके सेंटर से यहाँ पर क्यू एक चार्ज रखा गया जो कि एल बाई टू डिस्टेंस पर है, ठीक है, ये एल डिस्टेंस है। तो यहाँ पर क्या कर सकते थे हम, एक हाइपोथेटिकल क्यूब बना सकते हैं और क्यूब के अंदर में चार्ज को ले जा करके हम सोच सकते हैं क्या कि ऐसा सीन हो सकता है, ठीक है, कि बीच में चार्ज है। तो अगर हम आप सोचें कि सिर्फ इससे कितना फ्लक्स बनेगा, तो Q by six epsilon zero. अभी आया समझ में कि सर नेट क्यूब से बनता तो क्यू बाय एप्सिलॉन जीरो होता, सिर्फ एक फेस अब दिख रहा है तो Q by six epsilon zero आ जाएगा इस केस में। बात समझ में आ जाना चाहिए। अब इसे कुछ कुछ एप्लीकेशन है, हम उस पर भी डिस्कस कर लेते हैं, फटाफट देखते हैं यहाँ से। पहला है पॉइंट चार्ज।
तो अगर पॉइंट चार्ज का ELECTRIC FIELD कितना होता है बता दो, one upon four pi epsilon zero Q upon R square. और ये याद रखना है ग्राफ भी कि इसका सीन क्या होगा, आर के साथ में ELECTRIC FIELD का ये ऐसा ग्राफ आएगा ELECTRIC FIELD का, आर के बढ़ने से ELECTRIC FIELD घट जाएगा, और आर अगर घटेगा तो ELECTRIC FIELD बहुत ज़्यादा होगा। चार्ज अगर सॉरी चार्ज के बहुत क्लोज जाएंगे तो ELECTRIC FIELD इन्फिनिटी की तरफ जाएगा, ये भी याद रखना है। बात समझ में आ गया? और ये हम दोनों डायरेक्शन में हम डिस्कस कर सकते हैं, इधर भी और इधर भी, ऐसे, ठीक है। ये सेकेंड है हमारा हॉलो स्फीयर, है ना, हॉलो स्फीयर या फिर conducting sphere. Conducting sphere, conducting sphere के यानी कंडक्टर के अंदर में ELECTRIC FIELD नहीं होता है। या तो हॉलो स्फीयर रहे तो अंदर में ऐसी चार्ज नहीं है, अगर कंडक्टिंग हो रहे तो अंदर में चार्ज रह नहीं सकता, सारा चार्ज मूव करे, कंडक्टर में चार्ज मूव कर सकता, सबका सब सरफेस पर आ जाएगा, ठीक है। तो सीन क्या हो जाएगा, ये पॉइंट चार्ज के पहले बात करते हैं, क्यू से आर डिस्टेंस में पूछ रहे थे। अगर अब हम कहें यहाँ पर कि मेरे पास एक कंडक्टिंग स्फीयर है ये, ठीक है, हम इसके कारण निकालना चाहते हैं, तो इस स्फीयर पे यहाँ पर अगर हम इस पर पूरा का पूरा प्लस चार्ज डाल दिए, ठीक है, कितना क्यू, तो हम कहाँ कहाँ ELECTRIC FIELD निकालना चाहते हैं, अंदर में, अंदर में चार्ज ही नहीं है तो फ्लक्स का एक लिए होगा, नहीं होगा, समझ में आया बात। तो सॉरी फ्लक्स नहीं, electric field, electric field inside क्या होगा, जीरो। क्यों? क्योंकि क्यू इनक्लोज नहीं होने वाला है, ठीक है। दूसरा पूछेगा सर ई आउटसाइड बताइए, तो ये याद होना चाहिए एकदम पॉइंट चार्ज की तरह बिहेव करता है ये, one upon four pi epsilon zero और क्यू अपॉन आर स्क्वायर, है ना, इसके कारण बाहर में यहाँ पर ये डिस्टेंस सेंटर से आर लिए हैं, यहाँ पर बोलेगा सरफेस पर बता दीजिए सर, तो सरफेस पर हो जाएगा one upon four pi epsilon zero Q upon capital R square, ठीक है। थर्ड वन है हमारे पास solid non conducting, non conducting sphere, solid non conducting sphere है हमारे पास। इस बार अंदर में भी चार्ज रहेगा और अंदर में मान लेते हैं डेंसिटी है, चार्ज का डेंसिटी है रो, रो क्या है बोलो तो volume charge density, volume charge density ये हो जाएगा चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम या चार्ज बाय वॉल्यूम इसको बोलते हैं, है ना, यहाँ पे क्यू बाय वॉल्यूम ये रो, ठीक है। अगर हमने ऐसा मान लिया है तो हम देखते हैं कहाँ कहाँ चीज़ों को डिस्कस कर सकते हैं। तो पहले लिखेंगे ई आउटसाइड, पहले यहाँ पर आउटसाइड पर डिस्कस करेंगे ना, behave like a point charge, बाहर में टेंशन नहीं लेना, लेना है यहाँ पर ना, behave like a point charge, one upon four pi epsilon zero Q upon R square. अगर बोलेगा सरफेस पर बताओ तो सरफेस पर भी सेम हो जाएगा, बस Q upon capital R square हो जाएगा यहाँ से, अगर रेडियस इसका कैपिटल आर है तो, है ना। लेकिन अंदर में जो होता है ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि rho R by three epsilon zero होता है ई इनसाइड, ठीक है। अच्छा, पीछे वाले ग्राफ नहीं बनाए थे तो उसका भी ग्राफ दिखाई देते हैं, इधर ही दिखाते हैं, है ना, दोनों का। पहले हम लिख लेते हैं हॉलो स्फीयर और सॉलिड स्फीयर का, दोनों का दिखा देते हैं। हॉलो वाले में क्या सीन था, तो देखो ध्यान से, अंदर में तो सर ELECTRIC FIELD था नहीं, सरफेस तक रेडियस आर तक ELECTRIC FIELD नहीं था, तो वो जीरो दिखा देंगे। और सरफेस पर कितना था तो मैक्सिमम, और फिर वन अपॉन आर स्क्वायर से घट गया, तो इधर हो गया electric field directly proportional to one upon R square, और अंदर में हो गया ELECTRIC FIELD जीरो, और सरफेस पर हो गया K Q upon R square, sorry capital R square. ये हो गया ई और आर का ग्राफ। बात समझ में आएगा नहीं आया? तो कुछ इस तरह से एकदम पिक्चर देख लो, यही होता है, है ना, और एकदम याद रखना चाहिए। हॉलो स्फीयर दिखा या कंडक्टिंग स्फीयर दिखा, ELECTRIC FIELD का बोलेगा चार गो ऑप्शन दे देगा, उसमें से कौन सा सही है तो मार देना है इसको, ठीक है। अगला है हमारे पास ये वाला, इसमें क्या हो जाएगा कि सर अंदर में, इस वाले में देखना ध्यान से, सरफेस पर पहले बात कर लेते हैं फिर अंदर में देखते हैं। सरफेस पर जानते हैं K Q upon capital R square हो जाएगा, अब वन अपॉन आर स्क्वायर से घट जाएगा ऐसे ऐसे, लेकिन अंदर में ELECTRIC FIELD होगा और वो electric field directly proportional to R है। देखो तो ई इन साइड कितना था याद है, rho R by three epsilon zero, ठीक है। साफ दिख रहा होगा तो electric field direction directly proportional to R है, बाहर में तो वन बाय आर स्क्वायर से घट ही रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन देख लो, ये दोनों फोटो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना चाहिए, ठीक है। अब आगे फोर्थ नंबर में कहेगा कि लाइन चार्ज है, क्या ये लॉन्ग चार्ज्ड वायर है, लॉन्ग चार्ज्ड वायर है, एकदम लंबा सा, इस पर चार्ज है। अब तो यहां पर पहला चीज है लीनियर चार्ज डेंसिटी की बात होगी, लीनियर चार्ज डेंसिटी जिसको हम लोग कह देंगे लेमडा, ये जगह चार्ज बाय लेंथ, इससे हम अगर आर डिस्टेंस में पूछें ELECTRIC FIELD कितना, तो ये ELECTRIC FIELD होता है lambda by two pi R epsilon zero. एकदम याद रख लो, जैसे हमको याद है एकदम ऐसे ही याद रहना चाहिए। और साफ साफ दिख रहा है कि electric field is inversely proportional to one upon R, तो ये हो जाएगा रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ठीक है। मेरे हैंडराइटिंग पर कोई शिकायत मत करना क्योंकि मेरा हैंडराइटिंग बहुत अच्छा है, यूनेस्को वर्ल्ड्स बेस्ट हैंडराइटिंग का अवार्ड दे चुका है हमको, कोई कॉमन नहीं करेगा इस सब बात पे, ठीक है। जोक कर रहे थे, ठीक है, बहुत ख़राब है हमको पता है, तुम लोग का अच्छा है, अच्छे से बनाओ, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आया?
कुछ इस तरह का। फिफ्थ नंबर में अगर हम बात करें कि कहेगा चार्ज सीट है, है ना, चार्ज सीट है, आ, इस पे यहाँ पर एक वर्ड आता है surface charge density, surface charge density, इसको बोलते हैं सिग्मा, ठीक है। ये है हमारा सिग्मा, क्या बोलते हैं इसको, सिग्मा, उसको लेमडा, पीछे वाले को रो बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, चार्ज पर यूनिट एरिया, है ना, तो ये हो जाता है ये। तो अगर कहेगा कि ये चार्ज सीट है, है ना, अब ये सब चार्ज सीट कैसा है, मतलब इतनी तिसा का नहीं जैसा दिखा रहे हैं, बहुत लंबा है, मतलब हद ही लंबा है, इसी कारण यहाँ पूछ रहा है ELECTRIC FIELD बता दो। तो ELECTRIC FIELD जो होता है वो rho sigma upon two epsilon zero होता है, sigma upon two epsilon zero, और जो कि कांस्टेंट होता है। ये क्या होता है, constant near about the surface, constant near to the surface. आगे समझ में, यानी कि अगर हम बोलें ELECTRIC FIELD लगभग लगभग कांस्टेंट होता है, धीरे धीरे दूर में जाकर घटेगा, है ना। कितना होता है, sigma by two epsilon zero electric field का वैल्यू। आगे समझ में आ गया ना। अगला है हमारे पास सिक्स्थ नंबर में कहेगा कि चार्ज्ड कंडक्टर है, है ना, तो चार्ज्ड कंडक्टर है, तो चार्ज कंडक्टर यही है, मान लो यही है, ठीक है, इसके सरफेस पर चार्ज है। यहाँ पर याद रखना है कि नियर में जहाँ पर नुकीला होगा वहाँ पर ज़्यादा चार्ज होगा, ठीक है, एक तो चीज़ ये तो पता होना ही चाहिए, ठीक है। कहेगा यहाँ पर इलेक्ट्रिक सिग्मा चार्ज इसमें कितना है, सिग्मा, तो नियर बाय द सरफेस पर ELECTRIC FIELD जो होता है वो सिग्मा बाय एप्सिलॉन जीरो होता है, ये याद रखना है, है ना। तो ELECTRIC FIELD पहला बात तो समझना है sigma inversely proportional to R होता है। ये आर जो है लोकल रेडियस है, लोकल रेडियस है। लोकल रेडियस का मतलब जहाँ पर छोटा है, यहाँ पर छोटा रेडियस है, यहाँ पर बड़ा रेडियस है, तो जहाँ बड़ा रेडियस वहाँ पर कम सिग्मा, सिग्मा मतलब चार्ज का डेंसिटी, है ना, तो सरफेस चार्ज डेंसिटी वो कम हो जाएगा। जहाँ बहुत बड़ा रेडियस है वहाँ बड़ा कम, ठीक है, तो वहाँ पर चार्ज कम, इतना नुकीला सरफेस पे खूब तगड़ा चार्ज है, है ना, तो ये सीन है यहाँ पर। और electric field near by the conducting surface के जस्ट अगल बगल में, सरफेस ऊपर जस्ट तुरंत सिग्मा बाय एप्सिलॉन जीरो हो जाएगा। उम्मीद करते हैं, हाँ आई थिंक हमको लग रहा है कि सवा घंटा के आसपास का तो वीडियो शूट हो चुका है। मेरे लैपटॉप में तो ग्यारह तैंतीस दिखा रहा है, मतलब एक घंटा तैंतीस मिनट का हो चुका है, ठीक है। आप पूरा नोट डाउन कर लो और अगला वीडियो जो आएगा उसमें पूरा का पूरा बात समझ में आना चाहिए, है ना। ये हम सिर्फ इसलिए बताएं ताकि अगला वाला जो वीडियो आ रहा है वो समझ में आए, जो सॉल्यूशन हम बनाएंगे वो समझ में आए। इस पेज में तो नहीं बनाएंगे क्योंकि ये सिर्फ एक mind map टाइप का था, एकदम पूरे अच्छे से कॉपी में नोट डाउन कर लो। और भी जो चीज़ें तुम्हारे कॉपी में ऑलरेडी हैं उसको भी तुमको लगता है ये ज़रूरी चीज़ें हैं तो उसको भी हम ऐड ऑन कर सकते हैं। मोटा मोटा बात इतना मिनिमम बात पता होना चाहिए, है ना। चलो ठीक है, मिलते हैं, बाय, सी यू।